Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 23rd of October 2024. तो गाइस आज है तारीख 23 October 2024 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फायदा क्या होगा, यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। डेली बेसिस पे Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स यहाँ पर मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है क्यूबा को कहां पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC पैटर्न के ऊपर बेस्ड है। डेली बेसिस पे यहाँ पे हम लोग एक प्रैक्टिस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। तो जैसे आपको पता है कल के वीडियो में हमने गैलेथिया बे के बारे में डिस्कशन किया था, है ना। बहुत सारी डिटेल्स मैंने आपको बहुत ही विस्तार से समझाई थी, मैप वगैरह दिखाया था। नाउ आज उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने है। गैलेथिया बे के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है गैलेथिया बे लक्षद्वीप आइलैंड में लोकेटेड है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है ये एक नया इंटरनेशनल कंटेनर ट्रांसशिपमेंट जो पोर्ट है वो यहाँ पे गैलेथिया बे पे तैयार हो रहा है और ये जो नया पोर्ट है दोस्तों इसको INDIA का मेजर पोर्ट का दर्जा मिलने वाला है। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, आप आराम से आंसर दे पाएंगे अगर आपने कल वाला वीडियो देखा है तो। नाउ आते हैं आज के इंडेक्स के ऊपर में। आज के सेशन में क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं जिसको विस्तार से कवर करेंगे। आज हमारे न्यूज़पेपर में भी बहुत सारे आर्टिकल हैं, इस वजह से वीडियो थोड़ा सा डिले है, लेकिन 8 बजे तक फिर भी यहाँ पे आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या बात हो रही है मैं आपको बता देता हूँ। The Hindu newspaper में आज काफ़ी टॉपिक्स हैं। जैसे सबसे पहले अगर आप देख पाओगे पीएम मोदी अभी ब्रिक्स की समिट के लिए रशिया जा चुके हैं और पीएम मोदी की मीटिंग हुई है व्लादिमीर पुतिन के साथ में। और अभी यहाँ पे हम लोगों ने एक असिस्टेंस ऑफर किया है कि किस तरीके से भारत हेल्प कर सकता है दोनों देशों के कॉन्फ्लिक्ट्स को एंड करने के लिए, ये डिस्कस करेंगे। Then उसके बाद अगला ही आर्टिकल, ये भी पेज नंबर 1 पर ही है। यहाँ पे बात हो रही है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने भारत का जो ग्रोथ रेट है उसको 7% पर बनाए रखा है 2025 के लिए। तो काफ़ी अच्छा टॉपिक है इकोनॉमी के लिए, डिस्कस करेंगे। यहाँ से UPSC 2-3 क्वेश्चन पूछ चुका है, किस तरीके से पूछे गए वो भी मैं आपको बताऊंगा।
देन उसके बाद तीसरा आर्टिकल इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए है। इंडिया सिंगापुर दोनों साथ में मिलकर एक्सप्लोर करेंगे जॉइंट डेवलपमेंट, जॉइंट प्रोडक्शन और जितने भी आर्म्ड फोर्सेस के लिए इक्विपमेंट बनाने होंगे, जो भी हथियार बनाने होंगे, उसको भारत सिंगापुर दोनों मिलकर साथ में करने वाले हैं। तो क्या अभी अपडेट आया है दोनों देशों को लेकर, ये डिस्कस करेंगे विद प्रॉपर लोकेशन। देन उसके बाद एक इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आज के न्यूज़पेपर में है। आज एडिटोरियल ज़्यादा काम के नहीं है, हाँ एक एडिटोरियल ये ज़रूर काम का है जहाँ पे बात हो रही है the world needs blue helmet, who act as blue helmet. पता है यहाँ पर ब्लू हेलमेट किसको रेफर किया गया है? जो यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी फोर्स हैं। और आज कुछ काम का एडिटोरियल है यहाँ पे, राइटर ने एग्जैक्टली मेंशन किया है यूनाइटेड नेशन जैसी बॉडी जिसके दुनिया भर में पीस कीपिंग फोर्स फैली हुई है, क्या ये आज किसी काम की नहीं रह गई? दुनिया भर में इतने सारे कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, उन कॉन्फ्लिक्ट्स को तो यूएन रुकवा नहीं पाया, तो क्या केवल कागज़ पे इस बॉडी को बस खाली लिखा जा सकता है, इसका कोई वर्क नहीं है? तो बहुत सारे एस्पेक्ट हैं, इसको डिस्कस करेंगे। देन एक आर्टिकल और है साइंस के पर्सपेक्टिव से, अगेन इसको आप एडिटोरियल वाले सेक्शन में ऐड कर सकते हैं। हमारे एफडीए ने अप्रूवल दे दिया है एक दवाई को, उस दवाई का नाम है कोबिनफाई। इस दवाई का यूज़ किया जाएगा स्किट्सोफ्रेनिया को ठीक करने के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट, समझेंगे स्किट्सोफ्रेनिया एग्जैक्टली है क्या। देन एक आर्टिकल है आज बिजनेस पेज पर, बीमा सुगम के बारे में बात हो रही है। बीमा सुगम एक डिजिटल इंश्योरेंस प्लेटफॉर्म है जो जल्द ही यहाँ पे लॉन्च होगा, ऐसा यहाँ पे हमारा इंश्योरेंस डेवलपमेंट बॉडी की साइट से मेंशन किया गया है। एक टॉपिक और है, इंडिया पाकिस्तान दोनों मिलकर अग्रीमेंट कर रहे हैं ताकि करतारपुर कॉरिडोर जो 2019 में शुरू किया गया था इसको वापस से रिन्यू की जा सके। और ये करतारपुर कॉरिडोर क्या है, हमारे सिखों के लिए बहुत ही ज़्यादा होली प्लेस आपको देखने को मिलेगी और उस पवित्र जगह का एक्सेस सभी सिखों को मिल सके, इसके लिए यहाँ पे करतारपुर कॉरिडोर खोला गया था 2019 में। नौ पाँच साल हो रहे हैं, तो अभी क्या हो रहा है, यह अग्रीमेंट खत्म हो रहा था, इस अग्रीमेंट को वापस से रिन्यू किया जा रहा है। तो क्या एस्पेक्ट आया है इसको भी हम लोग समझेंगे। फिर आज के प्रीलिम्स बूस्टर सेशन में क्या क्या चीज़ें हैं, ये भी ना द हिंदू का ही आर्टिकल है पहला वाला, बस खाली इधर लिख दिया है क्योंकि नीचे जगह नहीं बची है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा। भारत का चौथा nuclear missile submarine, very very important, जिसके बेसिस पे आज हमने थंबनेल भी बनाया है, जहां पे भारत ने क्वाइटली कह सकते हैं या चुपचाप कह सकते हैं इस न्यूक्लियर सबमरीन को लॉन्च कर दिया है। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी जब इसको लॉन्च किया गया, नाउ अब भरपूर मात्रा में इन्फॉर्मेशन भरी हुई है। देन इजिप्ट जो देश है इसको मलेरिया फ्री कंट्री डिक्लेयर कर दिया गया है, कल द हिंदू न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ था, आज भी चर्चाओं में है। देन उसके बाद में नई स्पीशी है ऑर्चिड की, एक प्लांट की नई स्पीशी है जो भारत में फाउंड की गई है, समझेंगे असम की इस स्पीशी के बारे में। Then e Shram portal, very very important for your economy exam. Then उसके बाद एडिटोरियल हम लोगों ने एक साइट से ये भी लिया है और ये बहुत काम का है। आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों में बहुत सारे जो हमारे न्यूज़पेपर हैं या द हिंदू को भी आप फॉलो कर रहे हो या इंडियन एक्सप्रेस या किसी भी न्यूज़पेपर को फॉलो कर रहे हो, वो मैटर नहीं करता।
तो उस जगह पर बॉम्ब थ्रेट्स के बारे में बहुत सारे आर्टिकल पब्लिश हुए हैं। तो आज हम लोग यहाँ पे समझेंगे बॉम्ब थ्रेट्स को लेकर किस तरीके से डील किया जा सकता है। इसको लेकर एक अच्छा एडिटोरियल है, राइटर ने बहुत सारे एस्पेक्ट डिस्कस किए हैं, ये भी कवर करेंगे। फिर उसके बाद स्टार्टिंग में आपको एक प्रैक्टिस क्वेश्चन दिया गया है गलेथिया बे को मैप में, सॉरी मैप में नहीं, गलेथिया बे के बारे में, तो वो भी यहाँ पे उस प्रैक्टिस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। लास्ट में एक जगह है क्यूबा नाम की, इसको भी यहाँ पे कवर करने वाले हैं। ये टॉपिक यहाँ पे नहीं है, बस ये कुछ चीज़ें होने वाली हैं जो आज के सेशन में कवर होंगी। चलिए, लेकिन आपको पता ही है ना, इंडेक्स के बाद हम क्या करते हैं, इंडेक्स पढ़ने के बाद डेली बेसिस पे आपका एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं। छोटा सा टेस्ट कौन सा है, यह कल के वीडियो के बेसिस पर है। कल का लेक्चर जिसने देखा है वो आराम से इन क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, या जिन्होंने पढ़ा है इसके बारे में वो भी सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि डेली ये टेस्ट होता है और ये आपका प्रीवियस लेक्चर के ऊपर बेस्ड होता है। तो कल हमने लेक्चर में श्री सिंगेश्वरर टेम्पल के बारे में पढ़ा था, याद है? यानी कॉपर प्लेट जो फाउंड की गई है, अब याद आ गया होगा। तो दोस्तों ये जो टेम्पल है हाल ही में खबरों में देखने को मिला है, ये कौन से राज्य में लोकेटेड है बताइए, इसका सही उत्तर क्या है? Option number A Maharashtra, B Tamil Nadu, C Odisha या फिर डी केरला। सही उत्तर फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देन अगला प्रश्न, एक और इजी सवाल है, डायरेक्टली बन सकता है यहाँ से। एक्सरसाइज नसीम अल बहर, ये भारत के साथ साथ कौन सा दूसरा देश है जिसके बीच में इस अभ्यास को कंडक्ट किया जाता है? Option number A Saudi Arabia, B Japan, C Indonesia या फिर डी ओमान। देन उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन आपके पास में है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, देखते हैं किस किस को याद है ये। Which of the following cities is set to host COP 29 in 2024? अभी नवंबर का महीना शुरू होने दो, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी की मीटिंग शुरू होने वाली है दोस्तों। ये जो मीटिंग शुरू होगी, इस मीटिंग में हम क्लाइमेट चेंज के बारे में डिस्कशन करते हैं। कल याद है ना, पढ़ा था पूरा का पूरा हम लोगों ने, कई सारे अकॉर्ड वगैरह पढ़े थे। तो आपको बताना है कि अब की बार कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 29 की मीटिंग कौन से शहर में होने वाली है। देश नहीं शहर बताओ। Option number A Glasgow, B Paris, C Baku या फिर डी बॉन। अगर आप सही शहर बता दो तो वो किस देश में है ये भी बता देना यार। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। कल एक एडिटोरियल डिस्कस किया था, याद होगा, नेचर रिस्टोरेशन लॉ के बारे में। तो उस एडिटोरियल के बेसिस पे भी क्वेश्चन आपके सामने है। Nature restoration law European Union का मेन इंपॉर्टेंट कदम है, लेकिन इस लॉ का मेन पर्पस क्या है ये आपने बताना है। ऑप्शन नंबर ए, क्या इसमें एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ाने की बात की जा रही है, या ऑप्शन नंबर बी, क्या इसमें जो डिग्रेडेड इकोसिस्टम है, स्पेशली वो ज़मीन जो खराब हो चुकी है, डिग्रेड हो चुकी है, उसको वापस से रिस्टोर करने की बात की गई है, या ऑप्शन नंबर सी, जो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको एक्सपैंड करने के बारे में बात की गई है, या फिर ऑप्शन नंबर डी, जो फॉसिल फ्यूल का यूजेज है इसको प्रमोट करने की बात करता है यह पर्टिकुलर लॉ। तो बताइए यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। ठीक है, चलिए फिर अब आते हैं दोस्तों आज के हम लोग सबसे पहले अपने थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। ये आज के न्यूज़पेपर में पब्लिश है, बाकी कई सारी जगह पर ऐसे आर्टिकल आप लोगों ने देख लिए होंगे, लाइव मिंट के अंदर भी इसको कवर किया गया है। भारत ने लॉन्च कर दिया है चौथा न्यूक्लियर मिसाइल सबमरीन, और ये जो मिसाइल सबमरीन है दोस्तों, इसको नाम दिया गया है एस एस बी एन। वैसे एस एस बी एन हमारी वही मिसाइल सबमरीन है।
लेकिन यहाँ पे नाम इसका अभी कुछ भी डिसाइड नहीं किया है। इस वजह से जगह जगह पे आपने देखा होगा केवल एस फोर और ऊपर एस्ट्रिक लगा दिया गया है। तो एस फोर एस्ट्रिक जो है दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, ये मिसाइल के बारे में खबरें अभी कवर हो रही हैं क्योंकि भारत ने इसको चुपचाप लॉन्च किया। और ये कब लॉन्च कर दिया गया था? 16 अक्टूबर को लॉन्च किया गया है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों ये एक न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है। ये हमारे लिए सबसे अहम बात है जानने के लिए। आज हमारे पास में ऑलरेडी ऐसे सबमरीन्स हैं, आईएनएस अरिहंत, समझ गए, जिसको हमने अगेन आईएनएस अरिहंत को भी चुपचाप 2016 में लॉन्च किया था। फिर आईएनएस अरिघात, ये दूसरी आपको सबमरीन देखने को मिलेगी। तीसरी है अरिधमन, अरिधमन तैयार हो रही है, ये आने वाले कुछ सालों में या 2025 तक तैयार हो जाएगी। फिर उसी प्रकार से दोस्तों ये यहाँ पे चौथी मिसाइल, सॉरी मिसाइल बोल रहा हूँ, चौथी सबमरीन होने वाली है, nuclear powered submarine. Nuclear way में इसको यहाँ पर एनर्जी मिलने वाली है। और यहाँ पे चौथी मिसाइल है, तो फिर अगेन मिसाइल निकल रहा है, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, आप इसको मैनेज कर लेना। और ये सबमरीन की बात कर रहे हैं, तो एस फोर एस्ट्रिक ऊपर लगा हुआ है, आप देख पाओगे, ये इसका नाम है। नाम अभी डिसाइड नहीं हुआ है, उसका लिए एस फोर एस्ट्रिक के नाम से यहाँ पर जगह जगह पर आर्टिकल आपको देखने को मिलेंगे। चलिए अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेल शेयर कर देता हूँ, क्योंकि आर्टिकल सब पढ़ने वाले हैं यार, क्योंकि आपको पता है न्यूज़पेपर हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट यह है कि न्यूज़पेपर से क्या चीज़ निकल कर आती है जो सिलेबस के लिए रेलिवेंट है, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, इस आर्टिकल से सवाल बनेगा तो वो कैसे बनेगा, वो चीज़ जानना ज़रूरी है, समझ गए। तो दोस्तों यहाँ से ये डेटा अपने पास में लिख के रखना, न्यूज़पेपर हर कोई पढ़ता है, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट कंटेंट निकाल लो आप तो वो ज़्यादा वो मैटर करता है। तो आर्टिकल में ये न्यूज़ तो हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ध्यान रखिएगा ये चौथी हमारी nuclear powered ballistic missile submarine है। दुश्मन को आराम से तबाह कर सकती है, दुश्मन की पकड़ में नहीं आएगी, ये ऐसी सबमरीन है दोस्तों। इसका कोड नेम है एस फोर एस्ट्रिक। और बताया यह जाता है इस सबमरीन को तैयार करने में जो भी मटेरियल का यूज़ किया गया है उसमें 75% इंडिजीनियस कंटेंट है, यानी अपने देश का ही हमने 75% जो सामान है वो यूज़ किया है। इस मिसाइल सॉरी इस सबमरीन के अंदर में एक मिसाइल यूज़ की गई है जिसका नाम है के फोर बैलिस्टिक मिसाइल, और इस मिसाइल की रेंज है 3500 किलोमीटर। आप इमेजिन कीजिए, आराम से यहाँ पर इस मिसाइल को दागा जा सकता है इस पर्टिकुलर सबमरीन से। इतना ही नहीं, इससे पहले हमारे पास में आईएनएस अरिहंत नाम की सबमरीन है, अगेन ये भी यहाँ पर न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन ही है। उसके अलावा यहाँ पे आप देख पाएंगे आईएनएस अरिघात है, फिर है उसके बाद आईएनएस अरिधमन भी आपको देखने को मिलेगा। ये सब हमारे अपग्रेडेड वर्जन हैं और इन सब के अंदर में जैसे लेकिन आईएनएस अरिहंत में के फिफ्टीन न्यूक्लियर मिसाइल का यूज़ किया है, बाकी अरिघात और अरिधमन के अंदर में के फोर बैलिस्टिक मिसाइल का यूज़ किया गया है। तो ये जो एस फोर नाम की मिसाइल लाई गई है दोस्तों अभी के समय पर, यहाँ पर अभी आईएनएस अरिहंत इसी साल आई थी, अगस्त के महीने में हमने देखा था एक नई न्यूक्लियर सबमरीन भारत को मिल चुकी है, है ना। तो उसके बाद दोस्तों ये चौथी है, ध्यान रखिएगा। इसमें हम लोग एक वर्ड देख रहे हैं सर, हमारे पास में अरिहंत भी है और अरिघात भी है। आज भारत के पास में दो न्यूक्लियर सबमरीन मिसाइल, सॉरी, दो न्यूक्लियर सबमरीन से ये सबको पता है, ठीक है। अब तीसरी कौन सी है? तीसरी है जो हमने चुपचाप लॉन्च कर दी है, एस फोर एस्ट्रिक नाम वाली है। तो कहोगे ये I N S Aridhaman क्या है? I N S Aridhaman दोस्तों तैयार हो रही है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो आने वाले दो सालों में यहाँ पर कम से कम इसको 2025 तक, नहीं तो फिर यानी नेक्स्ट ईयर 2025 तक लॉन्च कर देंगे, समझ गए। बाकी अरिहंत और अरिघात ऑलरेडी वर्क कर रहा है और ये वाला अभी यहाँ पर जिसका कोई नाम डिसाइड नहीं है, ये यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। ये आप देख पाएंगे एस फोर एस्ट्रिक जो है ये फॉर्मल नेम अभी ऐसा दे दिया गया है, मतलब ऐसे ही नाम दे दिया गया है, फॉर्मल नेम अभी इसको देना बाकी है कि भाई हाँ क्या नाम देते हैं। तो जो भी डिटेल आएंगी वो आपके साथ में डिस्कस किया जाएगा। ना क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि सर ये एस एस बी एन, ये जो मिसाइल सबमरीन है, कहने का मतलब है nuclear powered ballistic missile submarine, ये इसका नाम है, इसको हम एस एस बी एन के नाम से जानते हैं। ऐसा क्या है इसमें? तो दोस्तों यहाँ पर इस सबमरीन, सबमरीन क्या होती है? पनडुब्बी है जो पानी के अंदर चल रही है और हर एक नेवी के पास में ही आज के समय पर प्रेजेंट है, दस्तक मारने के लिए और भी वर्क करने के लिए। तो ऐसी जो एस एस बी एन वाली सबमरीन है ये थोड़ी घातक होती है। इसमें कुछ स्पेशल मिलिट्री एसेट का यूज़ किया गया है और स्पेशल मिलिट्री एसेट है हमारे लिए। और ऐसी सबमरीन्स दोस्तों यहाँ पर US, Russia, China, UK, France, India, केवल यही कुछ देश हैं जिनका नाम मैंने लिया है। केवल इन्हीं देशों के पास में ये सबमरीन्स प्रेजेंट हैं आज पूरे दुनिया में, जिनके पास में इस तरीके से न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च करने वाली पनडुब्बियां प्रेजेंट हैं। इस सबमरीन को डिज़ाइन किया गया है इस तरीके से कि बड़े धमाके कर सके, पूरी तरह से डिस्ट्रक्शन कर सके। इसकी जो रेंज है वो अनलिमिटेड रेंज है। इसको प्रॉपर तरीके से जो भी सप्लाई मिलने वाली है, जो भी इसको पावर मिलेगी वो न्यूक्लियर पावर होगी। कहने का मतलब है इस पनडुब्बी में अगर कोई बैठ गया और पानी के अंदर चला गया तो इस सबमरीन को ज़्यादा बाहर बार बार आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो हमारी कन्वेंशनल सबमरीन होती है उनको बार बार बाहर आने की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पे अगर कोई कमी पड़ी तो खाने की कमी पड़ेगी, उसकी वजह से बाहर आना पड़ेगा, है ना। या फिर कोई थक गया है, जो यहाँ पर क्रू मेंबर्स इस पनडुब्बी में बैठे हैं वो थक गए हैं, उसके लिए इसके मेंटेनेंस के लिए ही बाहर आ सकती है ये सबमरीन। तो आप इमेजिन कीजिए लंबे समय तक पानी में रुक सकती है। यही तो पनडुब्बी का सबसे बड़ा फायदा होता है, जो लंबे समय तक पानी में टिक जाए और किसी की पकड़ में ना आए। अब जब बात करते हैं दोस्तों सबमरीन्स के बारे में, तो तीन प्रकार की सबमरीन होती हैं। वैसे आपने दो प्रकार देखे होंगे, एक होती है कन्वेंशनल सबमरीन जिसको हम बोलते हैं डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन, दूसरी होती है न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन। बीच में एक और होती है न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन जिसको एस एस एन बोलते हैं। और यहाँ पे जो न्यूक्लियर पावर्ड बैलिस्टिक मिसाइल छोड़ने वाली सबमरीन होती है उसको एस एस बी एन बोलते हैं। दोनों में दोस्तों यहाँ पर न्यूक्लियर पावर का यूज किया गया है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो कहने का मतलब है अगर हम इन दोनों को भी जोड़ दें तो वैसे ओवरऑल दो ही प्रकार की सबमरीन्स हमारे पास में देखने को मिलती हैं। एक सबमरीन कौन सी होती है, आप ध्यान से सुनिएगा, एक सबमरीन होती है आपकी कन्वेंशनल सबमरीन, या इसको हम डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन बोल सकते हैं।
दूसरी होती है न्यूक्लियर पावर सबमरीन। अब सर इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, फ़र्क क्या है? देखिए, सबसे पहले हम कन्वेंशनल सबमरीन के बारे में बात करते हैं तो ये वो पनडुब्बी होती है जिसके अंदर में जो इलेक्ट्रिक इंजन है वो बेसिकली डीजल पे काम करेगा और इस वाली सबमरीन को बार बार समुद्र से बाहर आना पड़ता है, अपना इंजन स्टार्ट करना पड़ता है, वापस नीचे जाना पड़ता है। तो कह सकते हैं सांस लेने के लिए सबमरीन बार बार बाहर आती है। अब इसको बार बार हफ्ते में एक बार निकलना पड़ेगा। तो जब इस तरीके की सबमरीन होगी तो वो दुश्मन के पकड़ में आ सकती है, है ना। ये वाली सबमरीन शोर भी बहुत करती है, जबकि यहाँ पे जो हमारी न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स होती हैं दोस्तों, ये काफ़ी साइलेंट रहेंगी, चुपचाप काम करेंगी। और इतना ही नहीं, चुपचाप के साथ साथ लंबे समय तक पानी में रह सकती हैं, इनको बार बार बाहर आने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि न्यूक्लियर पावर्ड वे में यहाँ पर ये सबमरीन्स काम कर रही हैं। I hope आपको दोनों के बीच का डिफरेंस और एक बढ़िया क्लैरिटी मिल चुकी है कि एग्जैक्टली ये दोनों सबमरीन्स के बीच में फ़र्क होता क्या है। ठीक है, क्लियर? कोई भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में आराम से आप सॉल्व कर पाएंगे। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके पास में बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने के लिए। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने यहाँ पर देखा बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल हमने डिस्कस किए हैं, इन सब न्यूज़ आर्टिकल का एक प्रॉपर डेटा, एक कह सकते हैं प्रॉपर इन्फॉर्मेशन इन सब आर्टिकल को लेकर जितने भी डिस्कस करेंगे एक अच्छा सा पीडीएफ बना के दिया जाता है। एक ऐसा पीडीएफ जिसका प्रिंट आउट वगैरह आप निकलवा सकते हैं, एक ऐसा पीडीएफ जो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है। एक ऐसा ग्रुप आपको ज्वाइन करवा दिया जाएगा दोस्तों जिसमें करंट अफेयर का कंटेंट सब एक साथ डला हुआ है। परेशान होने की जरूरत नहीं है, सर मैंने आज नोट्स बनाए नहीं बनाए, न्यूज़पेपर पढ़ पाया नहीं पढ़ पाया, पढ़ो मत पढ़ो, आपके पास नोट्स तैयार होते रहेंगे, उसमें बना बना के नोट्स डाल दिए जाते हैं इस पूरे के पूरे ग्रुप में। आप ऐसे ही स्क्रॉल कर करके भी पढ़ सकते हैं इस ग्रुप के अंदर में। तो ये सब फैसिलिटीज़ आपको मिल जाती हैं और ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को अच्छे से चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि मुझको कहाँ पर क्या फ़ायदे होंगे और अपने आप को कंप्लीटली सेटिस्फाई करने के बाद जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। बाकी यार इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आराम से चेक कर लीजिएगा, सब चीज़ें आपके पास में सामने रहने वाली हैं। और ये है कि भाई थोड़े दिनों में ही आपका अमाउंट रिकवर हो जाएगा, लेकिन बेनिफिट्स आपको फिर भी मिलते रहने वाले हैं। चले फिर अगले आर्टिकल पर आए, लेकिन आपको पता है ना अगला आर्टिकल जो है ना उससे पहले हमारा आएगा एक इंपॉर्टेंट कोट। सब कुछ सीक्वेंस में चल रहा है जैसे चलता है। अब आप लोगों ने यहाँ पे लंबे समय से रिक्वेस्ट करके वीडियोस में कोट ऐड करवाए हैं। आज तीसरा दिन है, ध्यान रखिएगा, जिस दिन हम कोट लेकर चल रहे हैं। तो ऑलरेडी हमने पिछले दो दिनों में नए नए दो कोट्स को कवर किया है और ये जो कोट है ये आपको एसे और एथिक्स के एग्जाम के लिए हेल्प करते हैं, क्योंकि जीएस पेपर नंबर वन टू थ्री तो हम ऐसे ही कवर कर लेते हैं। भाई कोई हिस्ट्री का टॉपिक है वो हमने कवर कर लिया, इंटरनेशनल रिलेशन का टॉपिक है, पॉलिटी का टॉपिक है, उसको कवर कर ही रहे हैं। एनवायरनमेंट को तो भरपूर आर्टिकल कवर करते हैं, तो बचता अपना एसे और एथिक्स का पेपर है, उससे संबंधित भी हम लोग यहाँ पर कोट लेकर चले। तो एक वीडियो में आपका ए टू जेड सभी मामला regarding current affairs, regarding GS paper number three four, ये भी यहाँ पे कवर हो रहा है। तो ये आर्टिकल, सॉरी आर्टिकल बोल रहा हूँ, ये जो कोट है ये है जेफरी गेटोमर का और ये बोलते हैं great people have great value and great ethics. अब ऐसे टॉपिक आपने देखे होंगे हर साल UPSC एसए में देता है, एसए का पेपर होता है स्कोरिंग, अगर आपको टॉपिक अच्छे से पता है तो। तो दोस्तों यहाँ पे ऐसा कोट सीधा सीधा एग्जाम में दे दिया जाएगा, एसए में ऐसी कोट तो आते हैं, एग्जाम में सीधा लिखा जाएगा और लिखो इस पर यहाँ पे आप जितना लिख सकते हो। अब यहाँ पे बात हो रही है great people have great values and great ethics, ये बात बोली है जेफरी गेटोमर ने। अब ये क्या बोलते हैं जरा समझते हैं, इसका मतलब क्या होता है। अब दोस्तों क्योंकि हम लोग ग्रेट पीपल की बात कर रहे हैं, महान लोगों की बात कर रहे हैं, है ना, तो महान लोगों के पास में महान वैल्यूज़ एंड बहुत सारे एथिक्स। देखिए सबसे पहली चीज़, जो एक महान व्यक्ति होता है उसके ये बारे में अगर हम बात करेंगे तो वो अपने मॉरल प्रिंसिपल्स को फॉलो करता है, लाइफ के जो सिद्धांत है उसको ज़िंदगी में लेकर चलता है, उसके अंदर में ऑनेस्टी प्रेजेंट होती है, कंसिस्टेंसी होता है, जो भी यहाँ पर वो वर्क करता है पूरे शिद्दत सच्चाई के साथ में, ईमानदारी के साथ में करता है। फिर उसके पास में एक एम्पैथी की फीलिंग होती है, वो अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं भूलता है कि भाई यहाँ पे सोसाइटी के प्रति उसके पास में क्या-क्या जिम्मेदारियाँ हैं, कुछ गलत हो रहा है तो उसके खिलाफ यहाँ पे मैं कदम उठा सकूँ, समझ रहे हैं। देन उसके बाद में बात आती है यहाँ पर अकाउंटेबिलिटी की। जितने भी यहाँ पर महान लोग आपको देखने को मिलेंगे वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं अपने एक्शंस की, जो किया है हाँ कि हाँ यार ये मेरी वजह से हुआ है, कुछ मिस्टेक ही है तो यहाँ पे वो मेरी वजह से हुई है, उसको एक्सेप्ट करना। अपनी मिस्टेक देखो, गलती सब कर देते हैं, उस गलती को एक्सेप्ट अगर इंसान कर ले कि हाँ मुझसे गलती हुई है, उसको एक्सेप्ट करने के बाद में वो माफ़ी मांग ले, वो और ज़्यादा बड़ा होता है। देन फिर बात आती है आ, कह सकते हैं कि कुछ और अगर हम इसके बारे में सोचें तो जो ग्रेट लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, अपने अलग अलग जो पर्सपेक्टिव्स है उसका यहाँ पर प्रॉपर तरीके से वैल्यू करते हैं। बहुत सारे ग्रेट इंडिविजुअल आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिन्होंने हमेशा अपने साथ साथ दूसरे के भलाई के बारे में सोचा है। आज ऐसा नहीं होता है, बहुत कम लोग हैं जो दूसरे की भलाई के बारे में सोचेंगे, ठीक है, वो बहुत अच्छे ही हैं, सिंपल सी बात है, जो यहाँ पर सोच रहा है यार कि इन सब का भी यहाँ पर कल्याण हो, समझ रहे हैं। फिर उसके बाद बहुत सारे ऐसे ग्रेट इंडिविजुअल्स आपको देखने को मिल सकते हैं जो कि अलग-अलग सर्विसेज में हैं, अपने आप को आ, मतलब फिलेंथ्रोपिस्ट बना चुके हैं, बहुत कमाया है, आज वो दान कर रहे हैं, जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनको यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहे हैं। ग्रेट पीपल के पास में ग्रेट वैल्यू के साथ साथ ग्रेट एथिक्स के साथ साथ एक बहुत बड़ा करेज भी होता है, ठीक है, जिसको हम बहादुरता कहते हैं।
है ना। तो भले यहाँ पर कैसी प्रॉब्लम हो, वो सच्चाई के साथ में खड़ा है, वो ज़्यादा मैटर करता है। जो ग्रेट पीपल है वो हमेशा अन्याय के अगेंस्ट में खड़ा है, अन्याय के अगेंस्ट में लड़ रहा है, असमानताओं के अगेंस्ट में लड़ रहा है, ह्यूमन राइट्स की बात कर रहा है, एक मानव के अधिकारों की यहाँ पर सुरक्षा को लेकर बात कर रहा है। उसके अंदर में एक परसिवरेंस होता है, एक हट होता है, एक जिद होती है कि हाँ मैं इन सब चैलेंजेस को ओवरकम कर लूँगा, अपनी जो मेन वैल्यूज़ हैं उसको कभी गिरने नहीं दूंगा, चाहे कैसी भी परिस्थिति क्यों ना आ जाए, उन वैल्यूज़ वो लाइफ के सिद्धांत जो है उसको मैं फॉलो करता चलूँगा। फिर जो ग्रेट इंडिविजुअल है उसका एक जो विजन होता है ना, आज हम लोग भटकते रहते हैं लेकिन उसका विजन क्लियर है कि मुझे ये करना है, ये मेरा गोल है, उसको मुझे अचीव करना है। आज क्या होता है, जब हम एक गोल की तरफ ध्यान दे रहे हैं और उस गोल की तरफ ध्यान जब दे दिया है, उसको फिक्स कर लिया है और जब उसको परस्यू कर रहे हैं, उस गोल को पाने के लिए यहाँ पे लगे हुए हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, कोई एग्जाम है आपका टारगेट, तो बीच बीच में यहाँ पर ख्याल आता है यार इस एग्जाम की तरफ चले जाएँ, उस एग्जाम की तरफ चले जाएँ, है ना। तो ऐसा नहीं करना है। आज ऐसा होता भी है कि भाई UPSC एग्जाम टारगेट किया है, फिर बीच बीच में हम ये वाला भी एग्जाम दे देंगे, ये वाला भी एग्जाम दे देंगे, ये वाला भी एग्जाम दे देंगे, लगे रहेंगे चारों तरफ और इस चक्कर में काफ़ी पीछे भी रह जाएंगे। आपने ऐसा नहीं करना है, इन्हीं चीज़ों को फॉलो करना है। एक गोल है उस पर यहाँ पे अपना परसिवरेंस, अपनी कंसिस्टेंसी को दिखाना है, विजन क्लियर रखना है, एक ही सटीक चीज़ है, यही यही निकालना है इस बार आर या पार। समझ गए? जो ग्रेट पीपल आपको देखने को मिल जाते हैं वो इंस्पायर होते हैं उन लोगों से जिन्होंने कुछ किया है, सोसाइटी के लिए कुछ किया है। अब वही लोग यहाँ पे उन ग्रेट लोगों के आ, कह सकते हैं लाइफ में कुछ वैल्यूज़ को ऐड कर रहा है। और अच्छी बात यहाँ पे महान लोगों की एक और होती है कि उनकी ये बात होती है कि जो भी उन्होंने सीखा है, जो भी लाइफ में फॉलो किया है, जो गलतियों से सीखा है, उन्हीं सब चीज़ों को अगली अगली जनरेशन को बताना, ताकि अगली जनरेशन वो गलतियां ना करें जो उन लोगों ने गलतियां करी हैं। अगली जनरेशन जल्द से जल्द अपने गोल को प्राप्त कर सके। नहीं तो फिर अगर वही गलतियां सेम उस इंसान ने की है तो वो बता चुका है कि भाई आप ये ये मत करना, सिंपल सी बात है, आप जब वो गलतियां नहीं करोगे तो जल्दी यहाँ पे अपने गोल को हासिल कर सकोगे। वो होता है महान व्यक्ति। समझ गए? तो बहुत सारी एस्पेक्ट यहाँ पे मैंने आपको बता दिए हैं, चाहो तो आप इसमें कई सारी डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। मान लो अगर आपसे ऐसे पूछा जाए तो ऐसे में क्या क्या लिख सकते हैं, तो थोड़े बहुत पॉइंट्स आप मेंशन कर सकते हैं, चाहो तो नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए फिलहाल कोर्ट भी होता है ख़त्म, अगले न्यूज़ आर्टिकल पर हम लोग आते हैं। अगला आर्टिकल दोस्तों बहुत ही ज़्यादा काम का है, आज हमारे न्यूज़पेपर में पेज नंबर वन पे प्रेजेंट है और इकॉनमी के लिए रेलिवेंट है। इकॉनमी यानी जीएस पेपर नंबर थ्री का part. International Monetary Fund that is IMF, इन्होंने INDIA की जो ग्रोथ प्रोजेक्शन है 2025 के लिए उसको 7% तक रखा है।
अब इस आर्टिकल का मतलब क्या है ये समझिए, और मैं आपको पहले बता दूं, जो भी यहाँ पर इकॉनमी के लिए नए नए प्रिपरेशन कर रहे हैं, इकॉनमी के अंदर में ये जो नंबर्स हैं ना, ये मायने नहीं करते। अगर आप चाहे पिछले कितने भी साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा के देख लें, सभी जगह पर इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट्स मैटर करते हैं। अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है इकोनॉमी का तो कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसको आप सॉल्व ना कर पाओ। फॉर एग्जाम्पल, ये जो आर्टिकल है यहाँ पे क्या बात हो रही है कि भारत की जो ग्रोथ है 2025 में 7% तक रहेगी। ये केवल और केवल एक प्रेडिक्शन है, एक प्रोजेक्शन है, एक भविष्यवाणी है जो आईएमएफ ने की है और आईएमएफ करता रहता है। आईएमएफ हो गए, उसके अलावा वर्ल्ड बैंक हो गया, ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अलग अलग देशों को लेकर इस तरीके की प्रेडिक्शंस करती हैं। तो इस चार्ट ने भी यहाँ पर इसको दर्शाया। 2023 में भी इन्होंने बोला था 8.2% से इंडिया ग्रो करेगा, 2024 में 7% से, नाउ 2025 में इसको मेंटेन करके रखा है, इन्होंने बोला है फिर भी 7% से ही ग्रो करेगा। ये बात इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट की साइट से मेंशन की गई है, ध्यान रखिएगा। अब ये तो हो गया आर्टिकल। अब इसमें ये सब कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है कि रशिया यूक्रेन का इंपैक्ट क्या पड़ा, ये सब कुछ इंपैक्ट क्या पड़ा, नहीं। एग्जाम में अगर कोई क्वेश्चन आया तो सीधा सीधा यहाँ पर यहां से आएगा कि ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है क्या, जो कि दुनिया भर में अलग अलग देशों के प्रोजेक्शंस को लेकर आ रहा है, बता रहा है ये देश ऐसे ग्रो करेगा, ये बॉडी एग्जैक्टली क्या है, कैसे काम करती है, यहां से सवाल बनेगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं इसके बारे में proper details. International monetary fund नाम की जो बॉडी है इसको वर्ल्ड बैंक के साथ ही साथ बनाया गया था और ये सब बॉडीज बनाई गई थी दूसरे विश्व युद्ध यानी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में। क्यों? ताकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर की वजह से जितने भी देशों के अंदर में नुकसान हुआ है, जो भी देश पूरी तरह से टूट गए हैं, उनको वापस से खड़ा करना, इसलिए यहाँ पर ये दो बॉडीज आती हैं। ये दोनों ऑर्गेनाइजेशंस को बनाया गया था यूएस के एक कॉन्फ्रेंस के दौरान जिसको बोलते हैं ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस। ये एक मीटिंग चल रही थी ब्रेटन वुड्स में, वहीं पे इस कॉन्फ्रेंस के दौरान आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक दोनों बॉडीज को साथ में तैयार किया गया। और आपको पता है वर्ल्ड बैंक का अगर आपको मेंबर बनना है तो उससे पहले इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मेंबर बनना आवश्यक है। ये कनेक्शन है दोनों बॉडीज का। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अंदर में आज 190 से ज़्यादा देश हैं जो यहाँ पर इसके मेंबर्स हैं। क्या भारत इसका सदस्य है? जी बहुत पहले से। भारत ने आईएमएफ को 27 दिसंबर 1945 में ही ज्वाइन कर लिया था। नाउ क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मेन प्राइमरी पर्पस क्या है? दुनिया भर में बहुत सारे देश हैं जो अलग अलग प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। उनके देश में कह सकते हैं इकोनॉमिक इनस्टेबिलिटी बनी हुई है, है ना, एक आर्थिक अस्थिरता आपको देखने को मिलेगी, तो उनको बचाने का काम करना। ऐसे कई सारे देश जो देखते हैं जिनकी इकॉनमी डूब रही है, वो जाते हैं यहाँ पर आईएमएफ से पैसा मांगने के लिए। आईएमएफ उनको कह सकते हैं लोन्स वगैरह प्रोवाइड करवाता है ताकि उस देश को यहाँ पे डूबने ना दिया जाए। तो वो सारा काम यहाँ पे आईएमएफ का है। अब एक बात यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ, आईएमएफ दो रिपोर्ट्स पब्लिश करता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। एक है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट और दूसरी है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। अभी आप देख पाओगे ये जो न्यूज़ आर्टिकल है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के अंदर ही ये प्रोडक्शन किया गया है, इस वजह से ये चर्चाओं में है। लेकिन मैं दूसरी तरफ अगर आपको बताऊं तो एग्जाम में UPSC ने साल 2016 में एक क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा हुआ है।
2016 का प्रश्न यह है, ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन तैयार करता है? ये डायरेक्ट क्वेश्चन यहीं से आ गया दोस्तों। तो कौन तैयार करता है? Option number B, International Monetary Fund, IMF यहां पर इसको तैयार करता है। समझ गए? अब अभी ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पूछ लिया है, अब खबरों में कौन सी रिपोर्ट है? वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट है, तो यहां से ये पूछ लिया जाएगा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, तो ये भी आईएमएफ ही करता है। सिंपल हो गया। तो ऐसे ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बेसिस पे आपने जो अपना सिलेबस का तैयारी है वो भी करना होगा। अगली खबर पर आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, प्रीलिम्स बूस्टर में ही मतलब हमने ऐड कर दी है। डाउन टू अर्थ का एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, अलग अलग सोर्सेज के लिए इधर उधर भागने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, सब एक जगह पे आपको मिल जाता है। तो इजिप्ट जो देश है आज 2024 में ये दूसरा देश बन चुका है जिसको मलेरिया फ्री कंट्री डिक्लेयर कर दिया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। इस वजह से ये खबरों में है। तो आज दुनिया में लगभग कह सकते हैं 44 कंट्रीज ऐसी हो चुकी हैं जो मलेरिया फ्री कंट्रीज हैं, जहां पे मलेरिया पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। तो इजिप्ट वैसे यहाँ पे आपको पता है अफ्रीका में आता है, तो एक अफ्रीकन कंट्री है, है ना। अगर हम अफ्रीका में देखें तो यहीं पर आपको ये इजिप्ट देखने को मिल जाता है। तो इजिप्ट मलेरिया फ्री कंट्री हुआ और आज पूरे के पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को अगर हम अच्छे से देखते हैं तो कह सकते हैं इजिप्ट अफ्रीका का पांचवा देश है जो मलेरिया फ्री हो चुका है, मलेरिया से मुक्त हो चुका है ये पर्टिकुलर कंट्री। ठीक है, तो एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, हाल ही में कौन सा देश है जिसको मलेरिया फ्री का टैग मिला है डब्ल्यू एच ओ की साइड से, तो वह है इजिप्ट। नाउ मलेरिया क्या है जरा ये भी जान लो, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा। डेंगू को लेकर UPSC सवाल पूछ चुका है, जीका वायरस को लेकर पूछ चुका है, मलेरिया को लेकर भी बन जाएगा। तो मलेरिया क्या है? एक एक्यूट इलनेस, एक ऐसी बीमारी जो प्लास्मोडियम पैरासाइट की वजह से होती है, स्पेशली एक मच्छर की वजह से, एक मच्छर के काटने की वजह से ये पैरासाइट फैलता है। और वो मच्छर कौन सा है? एक फीमेल मॉस्क्यूटो है, एनोफिलिस मॉस्क्यूटो, ध्यान रखना, इसकी वजह से ये बीमारी फैलती है। मलेरिया जो है कह सकते हैं एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ है, एक जानलेवा बीमारी है जो ज़्यादातर ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में पाई जाती है। ट्रॉपिकल कंट्रीज़ कौन सी होती हैं आपको पता है ना? ये मैप आप देख रहे हैं, इस मैप में एक लाइन ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं पर यह है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, नीचे वाली लाइन है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच का जितना भी हिस्सा दुनिया में आता है ये सब आपका ट्रॉपिकल रीजन कहलाता है। इसमें जितने भी देश हैं वो ट्रॉपिकल कंट्रीज कहलाती हैं। तो भारत का हिस्सा भी यहाँ पर काफ़ी बड़ा रीजन हमारा इसी ट्रॉपिकल कंट्री वाले रेंज में आता है। नाउ क्वेश्चन यहाँ पर यह है, मलेरिया का ट्रांसमिशन कैसे होता है, ये जो बीमारी है कैसे फैलती है, किस मच्छर की वजह से फैलती है, ये हमने डिस्कस कर लिया। ये बीमारी अच्छी बात है कि कॉन्टेगियस नहीं है, यानी एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं फैलती, केवल और केवल जो फीमेल मॉस्क्यूटो है एनोफिलिस, इस मच्छर के काटने की वजह से यहाँ पर ये बीमारी फैलती है।
और ये मच्छर यहाँ पर पैरासाइट कैरी करता है और उसी पैरासाइट की वजह से मलेरिया होता है। वैसे कारण ये मच्छर है, लेकिन ये मच्छर क्या चीज़ फैला रहा है? एक पैरासाइट फैला रहा है जिसकी वजह से बीमारी फैलती है। जब बात करते हैं पैरासाइट की, तो पैरासाइट की भी पांच ऐसी स्पीशी हैं दोस्तों जिसकी वजह से मलेरिया होता है इंसानों में, ध्यान रखिएगा। पांच ऐसी प्रजातियां हैं इन पैरासाइट की, लेकिन इन पांचों में से केवल दो स्पीशी हैं जो आजकल सबसे ज़्यादा बड़ा खतरा है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा मलेरिया लोगों को होता है। जो तो दो स्पीशी हैं, एक है प्लास्मोडियम फैल्कीपेरम और दूसरा है प्लास्मोडियम वाइवेक्स। तो ये भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। ना क्वेश्चन यह है, किसी को मलेरिया अगर हो जाता है तो उसमें क्या लक्षण, क्या सिम्टम्स नजर आते हैं। सबसे पहले 10 से 15 दिन के अंदर में मलेरिया के काफ़ी सारे लक्षण दिखाई पड़ने शुरू हो जाते हैं, जिसमें बुखार हो गया, सर दर्द हो गया, है ना, शरीर कांपना हो गया, ऐसे कई सारे और भी लक्षण हैं, जी मचलाना, उल्टी होना, कफ, एब्डोमिनल पेन वगैरह वगैरह करके बहुत सारे और भी लक्षण आपको देखने को मिल जाते हैं। नाउ मलेरिया में अगर हम बात करते हैं तो जो लोग की इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है उनको समस्याएं और भी ज़्यादा फेस करनी पड़ जाती हैं। नाउ क्वेश्चन यह है, इसका प्रिवेंशन क्या है, हम कैसे इस बीमारी को रोक सकते हैं? तो बीमारी को रोकने के लिए सबसे पहले वेक्टर कंट्रोल करना होगा। वेक्टर क्या होता है? वेक्टर वो वाले इंसेक्ट होते हैं स्पेशली जो बीमारी को, को कैरी करते हैं। तो मच्छर भी यहाँ पर बीमारी को कैरी कर रहा है तो वेक्टर मॉस्किटो है। तो ये वेक्टर कंट्रोल करना होगा, इन मच्छर को रोकना होगा, इन मच्छर से बचना होगा, अपने आप को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवानी होगी, तभी हम मलेरिया से बच सकेंगे। लास्ट में अगर किसी को मलेरिया हो जाता है तो क्या इसका ट्रीटमेंट अवेलेबल है? जी बिल्कुल, इसको ठीक किया जा सकता है। आप तुरंत इसके बारे में पता लगाएं और इसको ट्रीट करने के लिए कई सारे प्रकार की दवाइयाँ मार्केट में अवेलेबल हैं जिसके माध्यम से यहाँ पर इसको ठीक किया जा सकता है। तो ये बात हो गई दोस्तों यहाँ पर मलेरिया के बारे में, क्लियर। चलिए अगली इंपॉर्टेंट खबर पर आते हैं। असम ट्रिब्यून की आर्टिकल है और आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ट्रेंडिंग में है, बहुत सारी जगह पर इसको कवर किया गया है। तो एक नया स्पीशी खोजा गया है प्लांट का, एक नया प्लांट का स्पीशी जिसका नाम है क्रेपेडियम। अब क्रेपेडियम बड़ी प्रजाति है, क्रेपेडियम की ही कई सारी प्रजातियां पाई जाती हैं। तो भारत में क्रेपेडियम की प्रजातियां, एक नई प्रजाति जब पाई गई तो इसको मिलाकर टोटल 19 प्रजाति हो गई हैं और दुनिया भर में क्रेपेडियम प्लांट की प्रजातियां लगभग 281 के आसपास हैं। तो दोस्तों क्रेपेडियम प्लांट होता कैसा है ये आप बगल में देख पाएंगे। ये इस तरीके का प्लांट है जिसके हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। इसका पूरा नाम है क्रेपेडियम एसिमिकम। एक नई स्पीशी डिस्कवर की गई है, लेकिन क्वेश्चन यह है कि सर ये डिस्कवर कहाँ से की गई है? असम से। असम में कहाँ पे डिस्कवर की गई है? तो असम के अंदर में दोस्तों एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है Dibru Saikhowa national park. Question आपसे बन सकता है डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो आपको पता होना चाहिए असम में है। एक और क्वेश्चन यहीं से तैयार हो गया। तो ये जो स्पीशी है, नई प्रजाति पाई गई है प्लांट की, जरा इसके बारे में डिटेल्स शेयर कर लेते हैं। क्रेपेडियम एसमिकम एक नई प्रजाति, और इसको डिस्कवर कहाँ पे किया गया है ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं, उसको वापस रिपीट किया गया है। Now question यह है, इसकी डिस्कवरी की है एक असिस्टेंट प्रोफेसर ने।
और इस स्पीशी का जो काउंटिंग है, जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि नई प्रजाति मिली है, इससे पहले भारत में इसकी 18 प्रजातियां हुआ करती थी, एक मिल गई है तो 19 हो गई हैं। अब टोटल दुनिया में ट्वेंटी टू एटी वन हो गई हैं, दो सौ इक्यासी हो गई हैं। बाकी एक साइंटिफिक रिपोर्ट ये बोलती है इस प्रकार के जो प्लांट्स की स्पीशीज़ हैं वो पूरे दुनिया में सत्ताईस हज़ार के आसपास ऐसी प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से INDIA में लगभग बारह सौ से बारह सौ पैंसठ, एक हज़ार दो सौ पैंसठ के आसपास यहाँ पर प्रजातियां देखने को मिलती हैं। और इन 1265 में से बहुत सारी प्रजातियां नॉर्थ ईस्ट में आपको देखने को मिलेंगी। लगभग इनमें से 800 तो नॉर्थ ईस्ट में ही प्लांट की स्पीशीज़ हैं। और इन 800 में से सबसे ज़्यादा असम के अंदर में है, 414 स्पीशी तो केवल और केवल असम से ही यहाँ पर आती हैं। ठीक है, अब असम कहाँ पर है ये हम लोग बात कर रहे हैं अपने नॉर्थ ईस्ट INDIA की। और ये सब यहाँ पे कंट्रीज देखने को मिलेंगे, चाहे अरुणाचल प्रदेश हो, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, बीच में है असम। असम में डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क ये है पर्टिकुलर जगह, यहीं पर इस प्लांट को डिस्कवर किया गया है। तो क्वेश्चन ये अगर बन जाए कि डिब्रूगढ़ साइखोवा नेशनल पार्क एग्जैक्टली कहाँ पर है, असम में। असम में कहाँ पर? तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। और इस नेशनल पार्क के आसपास ब्रह्मपुत्रा नदी और लोहित नदी दोनों आपको देखने को मिलेंगी। अब ब्रह्मपुत्रा और लोहित ऊपर नॉर्थ में है और डिब्रू रिवर इसके साउथ में बहती है। वेजिटेशन की बात करेंगे तो यहाँ पर सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट आपको नजर आएगा, हरे भरे जंगल है। उसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी प्लांट्स की अलग अलग प्रकार की स्पीशीज़ पाई जाती हैं और एनिमल्स की स्पीशीज़ भी यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो कि हम लोगों ने ख़त्म किया with proper details, with proper background information. अब चलिए अगले इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर आते हैं और ये बिजनेस स्टैंडर्ड का टॉपिक है। आप जीएस पेपर नंबर 3 इकोनॉमी के साथ में आप इसको लिंक कर सकते हैं। क्या बात हो रहा है, ministry of labour and employment ने एक पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है ई श्रम पोर्टल। और ई श्रम पोर्टल एक वन स्टॉप सोल्यूशन है for the unorganised workers welfare. कहने का मतलब है जितने भी अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स हैं या जितने भी यहाँ पर लेबर हैं, मजदूर हैं, उनके कल्याण के लिए ई श्रम पोर्टल को किया गया है लॉन्च। इस वजह से ये चर्चाओं में है। तो मामला क्या है, आइए मैं आपको बताता हूँ। ई श्रम पोर्टल के बारे में क्वेश्चन आपसे UPSC पूछ सकता है डायरेक्टली। ई श्रम पोर्टल क्या करने वाला है, आपको एक कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्मूथ सर्विस देने वाला है। और इस पोर्टल के माध्यम से जितने भी सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं वो सभी स्कीम जो हमारे अनऑर्गेनाइज वर्कर्स के लिए हैं, जो कि हमारे लेबर हैं, मजदूर हैं, कोई प्रोटेक्शन उनको नहीं है, रेडी वाले हैं, ठेले वाले हैं, उन सबको यहाँ पर एक प्रोटेक्शन मिल जाएगी इस ई श्रम पोर्टल के तहत। लेकिन उन वर्कर्स को अपने आप को क्या करना पड़ेगा, ई श्रम पोर्टल पर इस वेबसाइट पर रजिस्टर करना होगा। समझ गए? तो ये जो पोर्टल लेकर आया गया है इसका प्राइमरी पर्पस, मेन पर्पस क्या है? मेन पर्पस यह है कि जितने भी रजिस्ट्रेशन है उसको सिंपल कर देना, क्योंकि आप रजिस्ट्रेशन का नाम आ गया वहीं से अनऑर्गेनाइज वर्कर सोचेंगे यार क्या फालतू का रजिस्ट्रेशन वगैरह करवाना, छोड़ो, कुछ नहीं होने का।
है ना। और ये अगर कॉम्प्लेक्स हो गया तो और कोई नहीं जाएगा। तो इस प्रोसेस को बहुत ही ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दिया गया है ताकि गवर्नमेंट की जितनी भी वेलफेयर स्कीम है, सरकार की जितनी भी स्कीम्स हैं, उन सभी स्कीम्स का फ़ायदा इन अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को सही समय पर मिल सके, सबसे पहले मिल सके। इसके लिए यहाँ पर ई श्रम पोर्टल लेकर आया गया। ये प्लेटफॉर्म बस खाली कह सकते हैं एक ब्रिज यानी एक पुल का काम करने वाला है, जहां पे सरकार की स्कीम से इन सभी वर्कर्स को कनेक्ट किया जाएगा। क्योंकि ज़्यादातर केसेस में क्या होता है, इन सबको पता ही नहीं चल रहा क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। गवर्नमेंट कितनी सारी स्कीम्स लेकर आ रही है इन सभी के वेलफेयर के लिए, इनके पास में जानकारी नहीं पहुंच पाती है। तो यहाँ पे इनके बारे में, इन सब स्कीम्स के बारे में बताने के लिए, एक अवेयरनेस फैलाने के लिए ये जो पर्टिकुलर ई श्रम पोर्टल है इसको लाया गया है। समझ गए। अब इस श्रम पोर्टल में बहुत सारा डेटा भी यहाँ पर स्टोर किया जाएगा। जितनी भी वेलफेयर स्कीम है, जिसमें आपका one nation one ration card हो गया, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act वाली स्कीम हो गई, नेशनल स्कूल असिस्टेंस प्रोग्राम हो गया, नेशनल करियर सर्विस हो गया, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन हो गया, जितनी भी चीज़ें हैं दोस्तों, इन सबको ई श्रम पोर्टल में एक साथ लेकर आया जाएगा और इस पोर्टल से सबसे ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। ठीक है, क्लियर हो गया। तो इस तरीके का पोर्टल आएगा और इस पोर्टल की शुरुआत वैसे हमने बहुत पहले ही कर दी है, बस खाली अभी तो हमने इसमें कह सकते हैं कि जितने भी वर्कर्स को लेकर जो स्कीम्स है उसके फ़ायदे देने की बात की है, लेकिन इस पोर्टल की शुरुआत 2021 में ही कर दी थी ministry of labour and employment ने। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होने वाला है ये आपको पता चल ही चुका है। इसमें जितने भी अनऑर्गेनाइज वर्कर्स होंगे वो अपना आप को रजिस्टर कर सकते हैं, अपने आप का यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन कर सकते हैं। अलग अलग इसमें 400 नए नए ऑक्यूपेशंस ऐड कर रखे हैं कि अलग अलग सेक्टर्स में जो भी काम कर रहा है, जो भी मजदूरी कर रहा है, रेड़ी ठेला जो भी लगा रहा है, उन सब के लिए यहाँ पर ये प्रॉफिट्स गेन हो सकते हैं इस पर्टिकुलर स्कीम के तहत। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला न्यूज़ आर्टिकल हमारे न्यूज़पेपर में ही है, साइंस एंड टेक के लिए आप इसको लिंक कर पाएंगे। साइंस एंड टेक के पेज पर ही प्रेजेंट है। स्पेशली यहाँ पे बात हो रही है जो एफडीए है, that is food and drug administration, ये यूएसए का ही बॉडी है। यूएसए की इस बॉडी ने अप्रूवल दे दिया है एक दवाई को, और ये दवाई का नाम है कॉबेनफाई। ध्यान रखिए, ये जो कॉबेनफाई है ये एक प्रकार का क्या है, एक प्रकार की आप कह सकते हैं एंटीसाइकोटिक ड्रग है। और इस दवाई से क्या होगा, हम एक बीमारी ठीक करेंगे जिसका नाम है स्किज़ोफ्रेनिया। अब इसका प्रोनाउंसिएशन कुछ ऐसा ही आपको गूगल पर देखने को मिलेगा, स्किज़ोफ्रेनिया। ठीक है, ये एक बड़ी बीमारी है जो इंसान के मेंटल हेल्थ से रिलेटेड है, उसके मेंटल हेल्थ को पूरी तरह से बर्बाद कर देती है। तो उसी को ठीक करने के लिए बीमारी का अप्रूवल दिया गया, इस वजह से चर्चाओं में है। लेकिन इस आर्टिकल को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस आर्टिकल को पढ़ के इसके बारे में सभी नोट्स तैयार करके मैं आपके सामने ला चुका हूँ। सिंपल सी बात है, तो हम यहाँ पर इसको कवर करने वाले हैं। देखिए, स्किज़ोफ्रेनिया की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो इसमें एक इंसान मेंटल हेल्थ चैलेंजेस से गुजरता है। तो न्यूज़ क्या है मैं आपको बता ही चुका हूँ। यूएस के फूड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने एक दवाई को यहाँ पर अप्रूवल दे दिया है, एक मेडिसिन जो इस तरीके से की बीमारी को ठीक कर सकेगा।
नाउ स्किज़ोफ्रेनिया क्या है? एक प्रकार का डिसऑर्डर। ये क्या है? एक प्रकार का डिसऑर्डर, ध्यान रखिएगा, जो कि सीधा सीधा हमारे ब्रेन से रिलेटेड है, जहां पर एक इंसान रियलिटी को पूरी तरह से भूल जाता है, एक माया में ही जी रहा होता है, एक डेल्यूजन में जी रहा होता है। एक इंसान जो स्किज़ोफ्रेनिया से पीड़ित है उसकी थिंकिंग कैपेबिलिटी हो जाती है पूरी तरह से ख़त्म, उसका बिहेवियर हो जाता है पूरी तरह से चेंज। समझ गए? अब जैसे यहाँ पर मतलब थोड़ा पागलपन सा हो जाना, ऐसा कह सकते हैं। मान लो उसके साथ में कुछ बुरा हुआ है, कोई सैड स्टोरी घटित हुई है, उस सैड स्टोरी को यहाँ पर वो याद कर रहा है, उसको देखकर दुख होने की बजाय वो हंस रहा है, ऐसी कुछ कंडीशंस हो जाती हैं यहाँ पर स्किज़ोफ्रेनिया में। तो एक क्रॉनिक सीवर मेंटल डिसऑर्डर है जिसकी वजह से एक इंसान की थिंकिंग पूरी तरह से बदल जाती है, उसके इमोशंस का एक्सप्रेशन पूरी तरह से बदल जाता है, रियलिटी से दूर चले जाता है वो इंसान। और ज़्यादातर स्किज़ोफ्रेनिया यंग एडल्ट्स को अफेक्ट करता है, स्पेशली उनके यंग एडल्ट्स यानी 18 प्लस, उनका प्रोडक्टिव एज ग्रुप है और उसी एज ग्रुप में सबसे ज़्यादा असर करता है। और बोला जाता है कि हर 100 लोग जो स्किज़ोफ्रेनिया को फेस कर रहे हैं, इनमें से एक व्यक्ति, मतलब अगर हम देखेंगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स को देखने को मिलता है, स्पेशली मेन और विमेन दोनों ही ये प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। और विमेन के कंपैरिजन में मेन में सबसे ज़्यादा आपको स्किज़ोफ्रेनिया देखने को मिलेगा। समझ गए? उसके अलावा इसके सिम्टम्स क्या होते हैं? ये पर्सन टू पर्सन इसके जो लक्षण है वो डिफर करते हैं। किसी व्यक्ति में कुछ और लक्षण है, कुछ ही व्यक्ति में कुछ और लक्षण है, ऐसा यहाँ पर देखने को मिल जाता है। हर एक के ऊपर बुरी तरह से असर करता है। अब इसमें लक्षण में कुछ तीन कैटेगरीज बांटी गई हैं। एक होता है साइकोटिक सिम्टम। साइकोटिक सिस्टम में सिम्टम में एक इंसान पूरी तरह से माया में है, ठीक है, सच से बिल्कुल परे है वो। फिर उसके अलावा दूसरा होता है नेगेटिव सिम्टम। नेगेटिव सिम्टम में उसके अंदर में मोटिवेशन पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, जो हम डेली एक्टिविटीज़ में एंजॉयमेंट लेते हैं वो सब खत्म हो चुका है, सोशल लाइफ से पूरी तरह से दूर है, अपने इमोशन सही से नहीं शो कर पा रहा है, तो ये सब आपके नेगेटिव सिम्टम्स में आते हैं। फिर आता है कॉग्निटिव सिम्टम। इस वाले लक्षण में दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम्स होती हैं अटेंशन देने में, किसी चीज़ के ऊपर वो इंसान अटेंशन नहीं दे पाता, कंसंट्रेशन नहीं कर पाता, मेमोरी यहाँ पर उसकी बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाती है। तो ये सब यहाँ पर इसके कॉग्निटिव सिम्टम्स हैं। तो स्किज़ोफ्रेनिया में सिम्टम्स भी अलग अलग तीन कैटेगरीज में बांटे गए हैं, इन कैटेगरीज को यहाँ पर ध्यान में रखना है। फिर बात आती है यहाँ पर इसके ट्रीटमेंट की। तो क्या कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल है? नहीं, ऐसा कोई भी ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है जो स्किज़ोफ्रेनिया को ठीक कर सके, लेकिन कुछ दवाइयाँ आ चुकी हैं मार्केट में, जिस दवाई के बारे में अभी हम बात भी कर रहे हैं। बाकी अगर साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट देना हो तो इसमें यहाँ पर कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी हो सकती है, कुछ और सपोर्टिव साइकोथेरेपीज हो सकती हैं। ये कुछ थेरेपीज इसके लक्षण को कम कर सकती हैं, लोगों के ब्रेन इंप्रूवमेंट कर सकती हैं, बाकी ज़्यादा कोई इंपैक्ट डालेंगी नहीं। तो आप समझ गए ना, मेंटल इलनेस से रिलेटेड यहाँ पर एक बड़ी प्रॉब्लम ये देखने को मिलती है। क्या डिसऑर्डर है वो भी आपको मैंने इसके बारे में बता दिया है।
अब उसके अलावा ज़्यादातर लोग जिनके अंदर में स्किज़ोफ्रेनिया यहाँ पर डेवलप हो जाता है वो कई सारी प्रकार की परेशानियों से गुजर रहे होते हैं। उन्हीं के लिए यहाँ पर ये जो दवा है ताकि ब्रेन फंक्शन को थोड़ा इंप्रूव किया जा सके, तो उसके लिए यहाँ पर कॉबेनफाई एक फर्स्ट एंटी साइकोटिक ड्रग है जिससे स्किज़ोफ्रेनिया को ठीक किया जाएगा, ट्रीट किया जाएगा, है ना। उनके जो कह सकते हैं रिसेप्टर्स हैं उसके अंदर में कुछ चीज़ें बदली जाएंगी इस दवाई के माध्यम से, जिससे यहाँ पर कुछ असर हो सकता है। इस दवाई में क्या क्या इस्तेमाल किया गया है, जेनोमेलाइन एंड ट्रॉप्सी, ट्रॉस्पियम, ये ट्रॉस्पियम क्लोराइड यहाँ पे बोला गया है, एक है जेनोमेलाइन और दूसरा है ट्रॉस्पियम क्लोराइड। इन दोनों चीज़ों का यहाँ पर यूज़ किया गया है ताकि यहाँ पर कह सकें कि इस दवाई का जो आ, असर है स्पेशली वो यहाँ पर जल्द से जल्द हो सके स्किज़ोफ्रेनिया को ठीक करने के लिए। चलिए आगे आते हैं अगले इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल हमारा है करतारपुर कॉरिडोर से रिलेटेड, जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया। भारत पाकिस्तान दोनों ने मिलकर कह सकते हैं रिन्यू किया है अपना agreement on the Kartarpur corridor. अब करतारपुर कॉरिडोर के बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। ये कॉरिडोर अगर आप देखेंगे तो दोस्तों आ, पाकिस्तान और भारत को जोड़ने का काम करता है। ये INDIA का मैप है, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये वो हिस्सा आपको देखने को मिल जाता है, है ना। इस वाले पोर्शन की बात कर रहे हैं तो इसके बीच में हमने एक कॉरिडोर बनाया हुआ है और ये कॉरिडोर भारत से सीधा जाता है और सीधा पाकिस्तान में। आप देख पाएंगे ये है पाकिस्तान, ये है INDIA, बीच में है बॉर्डर। तो ये कॉरिडोर यहाँ पे क्या करता है, ये इंडो पाक बॉर्डर आपको देखने को मिल रहा है। इस कॉरिडोर मतलब में से हम क्या करते हैं, सीधा यहाँ से बॉर्डर पे से ही इस कॉरिडोर का यूज़ करके पाकिस्तान में एंट्री ले सकते हैं और पाकिस्तान में जा सकते हैं एक गुरुद्वारा के अंदर में, ठीक है। तो इस गुरुद्वारे को जो यहाँ पे जोड़ा गया इस कॉरिडोर के माध्यम से, इसी को नाम दिया गया करतारपुर कॉरिडोर। तो भारत पाकिस्तान ने मिलकर 2019 में इस कॉरिडोर को खोला था। नाउ फाइनली यहाँ पर पाँच साल के लिए अग्रीमेंट हुआ था और अब 2024 में अग्रीमेंट हो रहा था एक्सपायर। तो INDIA पाकिस्तान ने कल ट्यूसडे में वापस अग्री किया और बोला है कि आने वाले फिर से पाँच साल के लिए हम इस पूरे कॉरिडोर को ओपन करने वाले हैं और यहाँ पे अब आने वाले पाँच साल के लिए कॉरिडोर फिर से वर्किंग में रहेगा। क्योंकि करतारपुर कॉरिडोर की जब बात करते हैं तो वहाँ पे करतारपुर में स्पेशली पाकिस्तान के अंदर में एक जगह है जिसका नाम है नारोवल, वहाँ पे गुरुद्वारा है दरबार साहिब करतारपुर। वो गुरुद्वारा बहुत ही ज़्यादा पवित्र है हमारे सिखों के लिए, है ना। तो उन्हीं को यहाँ पर एक्सेस मिलना चाहिए इस गुरुद्वारे का, क्योंकि गुरु नानक देव जी से बहुत बड़ा कनेक्शन है उस रीजन का, तो उसका एक्सेस मिलना चाहिए, इसलिए यहाँ पे करतारपुर कॉरिडोर ओपन किया गया। ना यहाँ पे आप ये 2029 तक इसी तरीके से चलने वाला है, ये यहाँ पे बोला जा रहा है, जहाँ पे INDIA से जो हमारे पिलग्रिम्स हैं, जितने भी हमारे भक्त हैं, वो सब यहाँ पर इस गुरुद्वारे तक जा सकेंगे पाकिस्तान में, है ना, उसको विजिट कर सकेंगे, ऑब्वियस सी बात है, है ना। तो ये क्लियर हो गया। बाकी इससे पहले अभी आपको पता है कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में भारत पाकिस्तान का मीटिंग हुआ था, तो वो डिस्कस किया गया है, वो हमारे इतना काम का है नहीं।
तो अभी सक्सेसफुली ये सब बातचीत हुई है जिसके तहत यहाँ पर ये ओपन किया गया, तो ये एक अच्छी चीज़ है। लेकिन एग्जाम में अगर हम देखेंगे दोस्तों तो करतारपुर कॉरिडोर से रिलेटेड आपसे काफ़ी सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो इस कॉरिडोर से रिलेटेड जो बेसिक फैक्ट है वो मैंने आपको बता दिया है। पहला चीज़ ये पूछ जाएगा करतारपुर कॉरिडोर क्या क्या चीज़ें कनेक्ट करता है। तो पाकिस्तान के अंदर में एक डिस्ट्रिक्ट है नारोवल, वहाँ पे गुरुद्वारा है दरबार साहिब गुरुद्वारा। उस गुरुद्वारे को जोड़ता है भारत के साथ में। भारत में स्पेशली पंजाब प्रोविंस की बात कर रहे हैं हम। पंजाब में जो यहाँ पे गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर एक हमारा गुरुद्वारा है जिसका नाम है डेरा बाबा नानक श्राइन। तो डेरा बाबा नानक ये आप देख पाएंगे, डेरा बाबा नानक को यहाँ पे सीधा करतारपुर गुरुद्वारे से जोड़ने का काम करता है ये पर्टिकुलर कॉरिडोर। और इस कॉरिडोर का महत्व बहुत ज़्यादा है क्योंकि करतारपुर गुरुद्वारे की जब बात करते हैं जो पाकिस्तान में प्रेजेंट है, क्योंकि एक समय पर यह पाकिस्तान INDIA का ही हिस्सा था, सबको पता है, बंटवारे में यहाँ पर चीज़ें बट गई, अलग अलग हो गई। लेकिन करतारपुर गुरुद्वारे की जब बात करते हैं तो एक इंपॉर्टेंट श्राइन है जो हमारे बॉर्डर से चार किलोमीटर की दूरी पर है और ये वो जगह है जहाँ पे गुरु नानक देव जी ने अपने आखिरी 18 साल बिताए थे जीवन के। तो इस वजह से यहाँ पर ये जगह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। गुरु नानक देव जी आपको पता है हमारे सिखिज्म में स्पेशली यहाँ पे जो दस गुरु हैं उनमें से सबसे पहले गुरु भी देखने को मिलते हैं। समझ गए? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ चलिए आते हैं दोस्तों अपने Editorial Discussion पे। तो आज हमारे पास में दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल हैं। एक एडिटोरियल बॉम्ब थ्रेट से रिलेटेड है। तो आपने देखा पिछले कुछ समय पर बहुत सारे एयरपोर्ट्स पर लगातार बॉम्ब थ्रेट आते रहे, ये बॉम्ब फटने वाला है, इसको लेकर बहुत सारी धमकियां आई हैं, है ना, और ऐसे बहुत सारे केसेस हो गए और कई सारी जो फ्लाइट्स हैं उसकी वजह से अफेक्ट हुई हैं। ऑब्वियसली बात है, ऐसे हम मजाक में चाहे कोई मजाक भी कर रहा हो, फेक थ्रेट्स दे रहा हो, लेकिन ऐसे नहीं छोड़ सकते। तो अलग अलग एयरलाइंस को इस तरीके के जो थ्रेट्स है दोस्तों वो यहाँ पर देखने को मिले हैं। अगर हम केवल सैटरडे की भी बात करें तो पिछले सैटरडे में तीस से ज़्यादा जो फ्लाइट्स हैं हमारी, उन सबको ये बॉम्ब थ्रेट मिला है, ये धमकी मिली है बॉम्ब की। और इस सप्ताह भी यहाँ पे आप देख पाओगे तो हंड्रेड से ज़्यादा फ्लाइट्स ऐसी हैं जिनको थ्रेट मिल चुका है। तो ये सब यहाँ पर एक फेक थ्रेट है जो बार बार यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो इसको कैसे काउंटर किया जा सकता है, एक बड़ी प्रॉब्लम हमारे सामने करंट समय पर प्रेजेंट है, एक नई सी समस्या हमारे सामने प्रेजेंट है। क्या हमारे सामने कोई नियम नहीं है हमारे पास में? अगर है तो उसमें क्या बदलाव करना चाहिए, वो यहाँ पे राइटर ने डिस्कस किया है। तो दोस्तों इस एडिटोरियल में पहले यहाँ पर न्यूज़ मेंशन की है जो कि आपको पता है। पिछले सप्ताह में अगर हम बात करेंगे तो लगभग सौ से ज़्यादा अलग अलग फर्जी बॉम्ब थ्रेट आ चुके हैं, धमकियां आ चुकी हैं, बॉम्ब विस्फोट हो जाएगा। और ज़्यादातर यहाँ पे सोशल मीडिया अकाउंट्स यहाँ पे आई हैं, जिसकी वजह से ऑब्वियस सी बात है हम इन सब चीज़ों को मजाक में तो नहीं ले नहीं सकते, लोगों की ज़िंदगी का सवाल है। तो एविएशन सेफ्टी को लेकर कई सारी चिंताएं पिछले कुछ समय पर पैदा हुई हैं।
सभी जो थ्रेट्स हैं वो सब फेक आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन उस, उसके बावजूद भी ऑब्वियस सी बात है एयरलाइन में एक डिसरप्शन सा क्रिएट हो गया है, पैसेंजर्स में पैनिक सा आपको देखने को मिलेगा। और इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पे राइटर बोलते हैं हमें ज़रूरत है अपने सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स को एनालाइज करने की। सिक्योरिटी को लेकर हम क्या कर रहे हैं, जब भी किसी फ्लाइट को एक बॉम्ब थ्रेट मिलता है तो गवर्नमेंट है या मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है जो पूरे के पूरे एरोप्लेन इंडस्ट्री को मैनेज कर रही है, इनके एफर्ट्स क्या हैं, कैसे यहाँ पर इस प्रकार की चीज़ों को लेकर डील किया जा सकता है और भविष्य में ऐसा कोई थ्रेट आता है तो कैसे हम उसको लेकर डील कर सकते हैं, वो इस आर्टिकल में डिस्कस किया गया है। तो सबसे पहले जब हम लोग बात करते हैं बॉम्ब थ्रेट रिस्पॉन्स के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पे जब भी कोई बॉम्ब थ्रेट आता है, मान लो कोई फ्लाइट उड़ रही है, उस समय पर कोई थ्रेट आ गया है, तो इसलिए क्या हो, इसमें क्या होता है, जो बी टी ए एस नाम की बॉडी है, बी टी ए सी नाम की बॉडी, जिसका नाम है बॉम्ब थ्रेट असेसमेंट कमेटी, ये कमेटी के पास में ही सारी जिम्मेदारी होती है इन मामले को इवैल्यूएट करना, समझना कि ये थ्रेट सही है या गलत है, कोई मजाक तो नहीं कर रहा है, उसकी क्रेडिबिलिटी को यहाँ पर पता लगाना, उसको इवैल्यूएट करने का काम किसका है, बी टी ए सी का है। ये अलग से बॉडी है जो बॉम्ब थ्रेट्स जो होते हैं उसको इवैल्यूएट करने का काम करती है, उसका मूल्यांकन करने का काम करती है। उसके अलावा जितने भी हमारे पायलट्स हैं दोस्तों, वो A T C that is air traffic control के साथ में कोऑर्डिनेट करके काम करते हैं कि भाई यहाँ पे उड़ती हुई फ्लाइट में कोई बॉम्ब थ्रेट आ गया है तो भाई रिटर्न होना है या नहीं होना है, या आसपास के कोई एयरपोर्ट पे जाना है, तो इन सब जान इन सब चीज़ों को लेकर यहाँ पर ये वर्क करते हैं। या फिर कह सकते हैं अगर फ्लाइट उड़ान नहीं भरी है अभी, उससे पहले अगर कोई बॉम्ब थ्रेट आ गया है तो, तो उस समय पर दोस्तों अगर फ्लाइट उड़ान नहीं बनी है और बॉम्ब थ्रेट आया हुआ है तो उस फ्लाइट को प्रॉपर तरीके से उस एयरक्राफ्ट की चेकिंग होती है, बहुत डिटेल से चेक किया जाता है और ये सब काम कोऑर्डिनेशन में किया जाता है बी टी ए सी के साथ। और बी टी ए सी आपको बता ही चुका हूँ, बॉम्ब थ्रेट असेसमेंट एक कमेटी आपको देखने को मिल जाती है। उसके अलावा मान लो ये केस इंटरनेशनल फ्लाइट के साथ में है तो बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे जो बॉम्ब थ्रेट है वो इंटरनेशनल फ्लाइट को टारगेट कर रहे होते हैं जो इंडियन एयर स्पेस से बाहर है। तो अगर कोई ऐसा थ्रेट आ गया है तो जो हमारी इंडियन एजेंसी है वो international ATC air traffic control के साथ मिलकर काम करती है और ऑब्वियसली बात है उस फ्लाइट को फिर आसपास के एयरपोर्ट में तुरंत उतारा जाता है अगर कोई ऐसा मतलब बॉम्ब थ्रेट आ गया है तो। नाउ क्वेश्चन यह है कि सर बॉम्ब थ्रेट के बारे में तो हमें समझ में आ गया कि क्या इशू है, लेकिन हम लोगों ने क्या क्या रिस्पॉन्स दिया ज़रा ये बताइए। हाल ही में जो फेक बॉम्ब थ्रेट्स देखने को मिले हैं जिन्होंने इंडियन एयरलाइंस को टारगेट किया है, इसके प्रति यहाँ पर रिस्पॉन्स क्या है? सबसे पहले यह हुआ कि देखो हमारी जो एयरलाइंस है उन्होंने इमीडिएटली अपना एंटी टेरर प्रोटोकॉल को एक्टिवेट कर दिया। जितने भी यहाँ पे रूल्स रेगुलेशंस हैं आतंकवाद के अगेंस्ट में जो काम कर रहे हैं उनको यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया। हर एक सिक्योरिटी मेजर्स को अपनाया, बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी स्ट्रॉन्ग कर दी। हर एक जितना भी यहाँ पर कह सकते हैं धमकियाँ आ रही थी उसको हमने पूरे के पूरे सावधानी के साथ में परखा है। ऐसा नहीं है किसी भी यहाँ पर धमकी को मजाक में ले लिया कि ये, क्योंकि ऑब्वियसली बात है सौ धमकियाँ आ चुकी हैं तो हो सकता है इंसान बोर हो जाए तीस चालीस के बाद में कि हाँ भाई अरे मजाक कर रहा है। हमने हर एक थ्रेट को बहुत आसानी से या बहुत ही ज़्यादा शातिरता से एनालाइज किया है, कुछ भी मजाक में नहीं लिया है, जो अच्छी बात है।
फिर उसके अलावा यहाँ पे दूसरा कदम इंटर मिनिस्ट्रियल कोऑर्डिनेशन का अपनाया गया, जो मोका नाम की एक मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, उसके अलावा हमारा गृह मंत्रालय और दूसरी एजेंसीज हैं जिसमें आपका bureau of civil aviation security है। ये सब एजेंसीज ने साथ में मिलकर आ चुकी हैं, सब मिलकर कोऑर्डिनेट कर रही हैं ताकि इस प्रकार के थ्रेट्स को टैकल किया जा सके। हमने अपनी सिक्योरिटी को बढ़ा दिया है। जैसे जैसे यहाँ पर ये लगातार धमकियाँ आई हैं, सिक्योरिटी को बहुत ज़्यादा टाइट कर दिया एयरपोर्ट्स पे। बताया जा रहा है सिक्योरिटी चेक में 10% की बढ़ोतरी अचानक से की गई है। सीसीटीवी कवरेज को यहाँ पर एक्सपैंड कर दिया गया है ताकि जिस पे भी शक हो तुरंत यहाँ पे पकड़ा जा सके, कोई भी बच ना सके। सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स के और ज़्यादा बढ़ाने के ऊपर में लगातार काम चल रहा है। हमारी जो बीसीएस बॉडी है या airport specific bomb threat assessment committee है, ये सब मिलकर अलग अलग प्रकार के अप्रोचेस अपना चुकी हैं जहां पे हर एक जितने भी धमकियां हैं उनको हर अच्छी तरीके से इवैल्यूएट किया जा सके। उसके अलावा जो गवर्नमेंट है वो लगातार काम कर रही है उन सभी लोगों को देखने में जो रिस्पॉन्सिबल है इन फेक थ्रेट्स के ऊपर में। कर कौन रहा है ये, उनको पकड़ा जाए तुरंत। सोशल मीडिया के माध्यम से इस तरीके से पैनिक क्रिएट कर रहे हैं, नुकसान हो रहा है बहुत बड़ा एयरलाइन इंडस्ट्रीज को, लोगों में यहाँ पर एक डर पैदा हो रहा है, तो उस चीज़ के लिए यहाँ पर इन लोगों को पकड़ा जाए। एफर्ट्स लगातार चल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि जो वीपीएन प्रोवाइडर्स होते हैं उनके साथ में कोलैबोरेट किया जा रहा है ताकि ऐसे लोग जिन्होंने ये हरकतें की हैं, गलत न्यूज़ फैलाई है, इनको पकड़ा जा सके। इंडियन गवर्नमेंट आज के समय पर प्लानिंग कर रही है कुछ चेंजेस के बारे में कि भाई जो फेक बॉम्ब थ्रेट्स होते हैं जो हमारी एयरलाइन को टारगेट करते हैं, हम कैसे कठिन से कठिन या खतरनाक से खतरनाक सजा इन लोगों के लिए लेकर आ सकते हैं जो ये कदम उठा रहे हैं, जो ये हरकत कर रहे हैं। और इसके लिए दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, कई सारे एक्शन हम लोगों ने यहाँ पर लिए हैं जहाँ पे फेक बॉम्ब थ्रेट्स को टैकल किया जा रहा है। जैसे करंट समय पर ऐसे जो फेक बॉम्ब थ्रेट्स है दोस्तों, इनको डील किया जाता है अपने देश के क्रिमिनल लॉ के साथ। यानी आज हमारे पास में कोई ऐसा स्पेसिफिक नियम नहीं है, कोई अगर बॉम्ब थ्रेट दे रहा है, कोई फर्जी यहाँ पर धमकी दे रहा है, उससे निपटने के लिए कोई भी हमारे पास में अलग से सेपरेट कोई प्रावधान नहीं है, कोई कानूनी लॉ आपको नहीं नजर आएगा। जो हमारे पास में क्रिमिनल लॉज प्रेजेंट है उसी के आधार पे हम एक्शन लेते हैं। तो यहाँ पे गवर्नमेंट फोकस कर रही है कि हम अपने नए नियम्स में चीज़ें को ऐड कर सकें या पुराने नियम में मॉडिफिकेशन कर सकें। जैसे एक नियम है हमारे पास में aircraft security rule governed by the aircraft act 1934, तो इस पर्टिकुलर नियम के अंदर में मॉडिफिकेशन किया जाएगा और ऐसे मुजरिमों को लेकर आया जाएगा, उनको मुजरिम साबित किया जाएगा, स्पेशली जो लोग फेक इस तरीके के थ्रेट्स फैला रहे हैं और एक पैनिक क्रिएट कर रहे हैं लोगों के अंदर में। समझ गए? तो ये है यहाँ पे हमारा पर्टिकुलर एडिटोरियल, ध्यान में रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आप देख पा रहे होंगे लगातार ऐसी बहुत सारी खबरें कवर हो रही थी। नाउ फाइनली एक ही बार में मैंने आपको सभी की सभी details with proper notes provide करवा दी हैं। चलिए अगले एडिटोरियल पर आते हैं। बहुत ही ज़्यादा शानदार एडिटोरियल दोस्तों, अच्छे से सुनिएगा, एक एक चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। हरमनप्रीत सिंह साहब ने यहाँ पर इस एडिटोरियल को लिखा है।
ये क्या बात करते हैं? ये बात करते हैं ब्लू हेलमेट्स के बारे में। नाउ क्वेश्चन ये है कि सर ये ब्लू हेलमेट क्या है? देखो समझो हेडिंग क्या दे रहे हैं। राइटर बोलते हैं the world needs blue helmet who act as a blue helmet. हमारे देश को ब्लू हेलमेट की जरूरत है, लेकिन उन ब्लू हेलमेट्स की जरूरत है जो सही में ब्लू हेलमेट की तरह काम कर सकें। उनकी ज़रूरत नहीं है जो केवल यहाँ पर किताबी यहाँ पर एक बॉडी बनी हुई है और उसके अलावा उसका काम करने का कोई मकसद नहीं है। ब्लू हेलमेट की जब बात करते हैं दोस्तों, ये वो आपको ब्लू हेलमेट नजर आएंगे। ये सब वो हैं जो United Nation peace keeping force में आते हैं। अब यूनाइटेड नेशन जो पीस कीपिंग फोर्स है दुनिया भर में, मान लो कई सारे देश जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, कई सारे अफ्रीकन कंट्रीज हैं, चाहे सूडान हो, ऐसे कई सारे देश आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पे बड़े बड़े दंगे चल रहे हैं। लेबनान में हमने देखा, तो सभी जगह पर यूनाइटेड नेशन की साइड से ये पीस कीपिंग फोर्स प्रेजेंट की है ताकि ये सभी लोग मिलकर वहाँ पे शांति बनाएंगे। शांति बनाने के साथ साथ जो लोग उन युद्ध के अंदर में पीड़ित हैं उनकी मदद करेंगे, उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएंगे। तो इसलिए यहाँ पर United Nation peace keeping force बनाई गई। इस पीस कीपिंग फोर्स में आपको महिलाएं भी देखने को मिलेंगी, पुरुष भी देखने को मिलेंगे। दुनिया भर में यहाँ पर इस तरीके की फोर्सेस को तैनात कर रखा है। नाउ यहाँ पे राइटर ने कई सारे एस्पेक्ट को टच किया और ये बोलते हैं कि भैया आप ये देखिए कि चल क्या रहा है करंट समय पर, क्या ये सही से काम कर रही हैं सभी फोर्सेस? अगर सही से काम नहीं कर रही हैं तो क्या इशू होना चाहिए? सबसे पहले यहाँ पर जो हमारे राइटर साहब है वो ये मेंशन करते हैं कि देखिए ऐसे बहुत सारे इंस्टांस हो चुके हैं, जैसे रवांडा में उन्नीस सौ चौरानवे का इंस्टांस हो गया, बोस्निया के अंदर में 1995 का इंस्टांस हो गया, जहां पे यूनाइटेड नेशन यूनाइटेड नेशन के जो ये पीस कीपिंग फोर्स है एज अ बाय स्टैंडर्ड देखने को मिले। बाय स्टैंडर्ड मतलब समझते हो, दर्शक बने हुए हैं, कोई एक्शन नहीं लिया गया। उस देश में कितना ही बवाल हो गया, गृह युद्ध हो गया, इतने लोग मर गए, कोई एक्शन नहीं लिया गया, कोई सपोर्ट नहीं प्रोवाइड करवाया, ये केवल दर्शक बन के रह गए। और आज दुनिया भर में ऐसे ही यहाँ पर इन पीस कीपिंग फोर्स को तैनात कर रखा है हमने। चाहे वो यहाँ पर दोस्तों सिएरा लियोन हो, वहाँ पे इस फोर्स को तैनात कर रखा है, बस खाली नाम अलग है, उसका नाम है U N S M I L. इसी तरीके से यहाँ पर तिमोर लिस्ते हो गया, या फिर दारफुर हो गया, साउथ सूडान हो गया, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो हो गया, सभी जगह पर यूनाइटेड नेशन के ये फोर्सेस प्रेजेंट हैं। लेकिन क्या सर ये यूनाइटेड नेशन फोर्स जो प्रेजेंट है इन्होंने प्रोटेक्शन को लेकर कुछ किया है, इन लोगों की कुछ सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाई है? सवाल तो ये उठता है ना, क्योंकि आज के समय पर जो दुनिया है ये अगेन बहुत बड़े वॉर में आपको देखने को मिलेगी। यूरोप हो गया, वेस्ट एशिया हो गया, सब भिड़े हुए हैं, चाहे वो रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट हो गया या Israel, Lebanon, West Asia, Iran, इन सब का यहाँ पर एक कॉन्फ्लिक्ट हो गया। तो यहाँ पे भी अगर हम देखेंगे तो लंबे समय से जो ये पीस कीपिंग फोर्सेस हैं ये बाय स्टैंडर्ड ही बनी हुई हैं। राइटर सीधे सीधे बोलते हैं ये दर्शक बने हुए हैं, कोई भी यहाँ पे काम इनकी साइड से नहीं किया जा रहा है। जब से यहाँ पे रशिया ने इन्वेड किया है यूक्रेन को, रशिया ने यहाँ पर आक्रमण किया है यूक्रेन के ऊपर में, फिर हमास ने यहाँ पर सात अक्टूबर को इसराइल पे अटैक किया, उसके रेफरेंस में उसके बाद इसराइल ने बहुत ही ज़्यादा ऑफेंसिव अटैक किया, बहुत ही भयंकर अटैक किया यहाँ पे गाजा में।
तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि जब ये सब कुछ हो रहा है तो यूनाइटेड नेशन रिस्पॉन्स फोर्स जो है हमारे सभी जगह पर, वो यहाँ पे इनको रोक ही नहीं पाई, वो यहाँ पे कोई एक्शन ही नहीं ले पाई। और ये तब हुआ है जब यूनाइटेड नेशन फोर्स के पास में एक लाख से ज़्यादा, आप इमेजिन कीजिए एक लाख से ज़्यादा strong United Nation military police force present है, इन जगहों में प्रेजेंट है, सब कुछ प्रेजेंट है, हमारे पास में लॉजिस्टिक हब है, और ये जितने भी लोग प्रेजेंट है सबको हमने वेपन्स दे रखे हैं, हथियार दे रखे हैं, एक से एक वेपन प्रोवाइड करवा रखा है। एक बड़ा लॉजिस्टिक हब इसका इटली में प्रेजेंट है। इतना सब कुछ होने के बाद भी, इसको इतना ज़्यादा मजबूत करने के बाद भी यहाँ पे कह सकते हैं ये जो फोर्सेस है, आप कितने भी स्ट्रांग बना लो, कितना भी मजबूत यहाँ पर ये फोर्स बना लो, लेकिन ये केवल और केवल दर्शक बन के रह गए हैं। जब भी कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं तब भी यहाँ पर ये केवल बायस्टैंडर के तौर पर देखने को मिल रहे हैं। जबकि यहाँ पर एक lakh United Nation uniform forces जो है, इसको हमने कई सारे मिशन में अफ्रीका में तैनात किया, अफ्रीका के साथ साथ यहाँ पर कई सारे और भी देशों में दोस्तों यहाँ पर तैनात किया, कई सारी जगह पे हम लोगों ने यहाँ पर इनको डिप्लॉय किया है। और कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पे डिप्लॉय किया गया और इतिहास में बढ़िया काम किया है उन्होंने। लेकिन आज का क्या हो गया है, आज के सिनेरियोज में क्या हो गया है, इन सबको वो राइटर एक्सप्लेन करते हैं। फिर ये बोलते हैं कि देखिए जो भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशंस हैं उन सब में यहाँ पे कुछ अलग से करना होता है। फैक्ट ये है कि जितने भी मेंबर्स प्रेजेंट हैं इस यूनाइटेड नेशन फोर्सेस के अंदर में, वो यहाँ पर केवल और केवल क्या कर रहे हैं, अपना जो काम है वो कर रहे हैं। पीस को लेकर यहाँ पे कुछ काम नहीं किया जा रहा है। उसके अलावा आ, बस खाली जब वेल आर्म्ड हैं, अच्छे खासे हथियार दिए हैं, वेल प्रोविजन ट्रूप्स हैं, वेल ट्रेंड हैं, है ना, लेकिन फिर भी यहाँ पर ज़्यादा कुछ काम नहीं किया गया। अपने रोटेशन के लिए यहाँ पर बस खाली काम हुआ, इस जगह सर्व कर दिया, दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो गया, बस यही चल रहा है। जो ब्लू हेलमेट है, हम सोचते हैं वो ब्लू हेलमेट की तरह एक्ट करेंगे, बट ऐसा नहीं है। इन ब्लू हेलमेट्स को ब्लू हेलमेट की तरह काम करना चाहिए था, बट ये सब चीज़ें नहीं हो रही हैं। एक समय था इतिहास में 1999 से लेकर 2008 के बीच में कोसोवो में दोस्तों यहाँ पर ये फोर्स तैनात की गई। फिर 1999 से लेकर 2008 के बीच में ही तिमोर लेस्ते में फोर्स तैनात की गई। तो उस समय पर यहाँ पर उन्होंने वर्क किया था और उस समय पर तो फोर्सेस भी तो कम थे। यूनाइटेड नेशन के केवल 6000 लोग यहाँ पर आपको कोसोवो में थे जिन्होंने शांति बना दी। 3000 United Nation police personnel present थे। तिमोर लेस्ते में यहाँ पर कुछ ही लोग प्रेजेंट थे। तो राइटर बोलते हैं आज जो इसराइल, गाजा पट्टी, इन सब के बीच में हो रहा है, ये भी देश इतने ही बड़े हैं जितने बड़े वो हुआ करते थे, और वहाँ पे केवल छः छः हज़ार लोगों ने शांति बना दी। यहाँ तो लाखों लोग प्रेजेंट है तो भी यहाँ पे शांति नहीं बना पा रहे हैं। तो प्रॉब्लम्स कहाँ हैं? प्रॉब्लम्स है यूनाइटेड नेशन के वर्किंग में। आज यहाँ पे इसके वर्किंग में बहुत सारी दरारें आ चुकी हैं।
और इन दरारों को सही करने के लिए राइटर बोलते हैं हमें ज़रूरत है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स की, इसमें सुधार करने की आवश्यकता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है। ध्यान रखिए, क्योंकि जब हम लोग बात करते हैं यूनाइटेड नेशन की तो इसकी एक अहम बॉडी है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। अब इस सिक्योरिटी काउंसिल में आपको पता है टोटल 15 मेंबर्स हैं, जिसमें से आपके 5 परमानेंट मेंबर्स हैं और बाकी जो यहाँ पे 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स इसके प्रेजेंट हैं। जो 5 परमानेंट मेंबर्स प्रेजेंट है दोस्तों, उनके पास में प्रॉपर एक वीटो पावर है। और इन मेंबर्स में आज यूएसए भी है, रशिया भी है, ये सभी देश आपको देखने को मिल जाते हैं। तो मामला क्या है मैं आपको बताता हूँ। मामला यह है, ये 5 परमानेंट कंट्रीज आपने इसकी डिसाइड कर दी हैं, भाई इसको यहाँ पे बदलना होगा, परमानेंट कंट्रीज की सीट को बदलना होगा, इसमें बदलाव करना ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी। INDIA को रिप्रेजेंटेशन देना होगा। ये जो परमानेंट सीट है इसको एक्सपैंड करो, INDIA को भी यहाँ पर इसमें इंप्लीमेंट करो, और भी कई सारे देशों को लेकर आओ, उनको भी वीटो पावर दो, क्योंकि यूनाइटेड नेशन की वर्किंग टकरा गई है, जिसकी वजह से आज दुनिया में क्लैशेस हो तो रहे हैं, वॉर हो तो रहे हैं, लेकिन रुक नहीं रहे हैं। अब ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए दोस्तों, जब मैटर कोई जाता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में तो वोटिंग होती है। अब वोटिंग होती है तो ये 5 परमानेंट मेंबर्स के पास में वीटो पावर है। अब ये अपना वीटो पावर का इस्तेमाल कर लेते हैं। अब मान लो यहाँ पे कोई प्रस्ताव इसराइल के अगेंस्ट में आ जाए, यू, यू, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मान लो यूनाइटेड नेशन में इसराइल के अगेंस्ट में कोई प्रस्ताव आ गया कि भाई इसराइल को यहाँ पर ये वॉर रोकनी होगी। अब यहाँ पर क्या है, सब ने वोटिंग दे दी कि हाँ हाँ ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, लेकिन बीच में यूएसए आ गया। अब यूएसए एक परमानेंट कंट्री है और यूएसए के पास में वीटो पावर है। वीटो पावर इस्तेमाल करके उन्होंने यहीं पर इस प्रस्ताव को रोक दिया कि भाई हटो, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। रुक गई वॉर? कुछ भी नहीं रुकी, इसराइल को कोई नहीं रोक पाया, कंटिन्यू काम कर रहा है। समझ रहे हो इस तरीके का। अब ऐसे यहाँ पे आप यूक्रेन और रशिया का एग्जाम्पल ले सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर आप कह सकते हैं कि रशिया के अगेंस्ट में कोई प्रपोजल आ गया, मान लो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, भाई रशिया खुद परमानेंट मेंबर बना हुआ बैठा हुआ है, तो वो वीटो कर देगा, मामले को वहीं रोक देगा, हम हटाते हैं, हम इसके सपोर्ट में नहीं है। एक भी देश अगर यहाँ पे इन पांचों में से, ये 5 परमानेंट कंट्रीज जो हैं, इनमें से एक भी देश वीटो कर देगा ना, तो वो प्रपोजल आगे जाएगा ही नहीं। तो वही बोला जा रहा है कि भाई यहाँ पर आपको सुधार करना होगा, क्योंकि अगर ऐसा चलेगा परमानेंट कंट्रीज को और बढ़ाओ, वोटिंग जो पावर है इसमें कुछ चेंजेस करने होंगे, कुछ और देश भी प्रेजेंट होंगे, तो यहाँ पर आप वेटेज रख सकते हो कि हाँ इतने वोट से ये पास होगा तो उसको पास माना जाएगा, कोई रोक नहीं सकता, तभी मामला सुधरेगा। अगर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का ही वर्किंग सही नहीं होगा तो आप अनुमान यही लगाइए दुनिया भर में ऐसे कॉन्फ्लिक्ट चलते रहेंगे, वो भी नहीं रुकने वाले। और इसीलिए यहाँ पर आज बोला भी जाता है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल केवल किताबों पे लिखी हुई एक बॉडी रह गई है, सही से काम नहीं कर पा रही, इनके वर्किंग्स में बहुत सारे इश्यूज हमको देखने को मिल जाते हैं।
समझ गए ना? चलिए अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में बात हो रही थी भारत और सिंगापुर दोनों मिलकर एक्सप्लोर कर रहे हैं joint development, production and the equipment of armed forces. देखो भारत सिंगापुर के बीच में कल एक मीटिंग होती है, कल ट्यूसडे था, और दोनों ने मिलकर डिस्कशन किया है कि हम आपस में क्या करेंगे, दोनों देशों की जो मिलिट्री है उनकी जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाएंगे आने वाले पाँच साल को लिए। और ट्रेनिंग के साथ साथ दोस्तों आपस में मिलकर ये दोनों देश जो हैं, जो अपने डिफेंस इक्विपमेंट है, जो हथियार हैं, उसको को प्रोडक्शन या को डेवलपमेंट का नाम दिया गया है, यानी दोनों आपस में मिलकर डेवलप करेंगे। ये INDIA सिंगापुर का डिफेंस मिनिस्टर डायलॉग हुआ है, जहां पे हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री हैं सिंगापुर के, यहाँ पर कुछ मिनिस्टर्स आपको देखने को मिलेंगे, इनके बीच में डिस्कशन हुआ है। इससे क्या होगा, इससे यहाँ पे दोनों देश मिलकर अपने डिफेंस रिलेशंस को मजबूत कर सकेंगे, क्योंकि दोनों मिलकर नए नए वेपन्स बना रहे हैं, नए नए हथियार बना रहे हैं, अपनी आर्मीज़ को मजबूत कर रहे हैं, अपने मिलिट्री के बीच में कॉपरेशन बढ़ा रहे हैं। तो इससे डिफेंस कॉपरेशन ऑब्वियस सी बात है इंक्रीज होगा। हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कॉन्सेप्ट अपनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये भारत और सिंगापुर के दोनों मिनिस्टर्स ने मिलकर डिसाइड किया है कि इस कॉपरेशन को हम और बढ़ाएंगे। यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी जब जैसी चीज़ है उसके ऊपर भी वर्क किया जाएगा, है ना। उसके अलावा कि भाई यहाँ पर जो सिंगापुर है उसके साथ में रिलेशंस हमारे अच्छे हैं, अगर हम देखेंगे तो दोनों कंट्रीज़ के इस बायलैटरल रिलेशन को और ज़्यादा मजबूत करना, कॉम्प्रहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप में बदलना, ये हमारा मेन पर्पस रहने वाला है। तो वो इस आर्टिकल में डिस्कस किया है। अब ये आर्टिकल इतना काम का नहीं है, बट किसी रीज़न की वजह से जो सिंगापुर है वो दोस्तों खबरों में आ चुका है। अब खबरों में है तो ऑब्वियस बात है सिंगापुर को लेकर UPSC क्वेश्चन पूछ सकता है, स्पेशली यहाँ पर प्लेसेस को लेकर। लेकिन प्लेसेस पे आएंगे अभी, उससे पहले भारत और सिंगापुर के बारे में एक और अपडेट ले लो। ये आज से कुछ महीनों पहले की खबर है। तो इस साल INDIA सिंगापुर रिलेशंस दो तीन से दो ती, दो से तीन बार चर्चाओं में रह चुका है, तो एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। हाल ही में जो चर्चा में था उसके पीछे का रीज़न क्या था, भारत के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं वो हाल ही में एक मीटिंग करते हैं सिंगापुर के फॉरेन मिनिस्टर के साथ में, और वहाँ पे व्यापार को लेकर जितनी भी समस्या है वो डिस्कस की जाती हैं। इस वजह से ये दोबारा से चर्चाओं में आया था। तो दोस्तों यहाँ पे जब हम लोग बात करते हैं भारत और सिंगापुर के बारे में, तो सिंगापुर कहाँ पर है, ये है INDIA, और नीचे अगर आप जाएंगे दोस्तों तो ये हमारा जो साउथ ईस्ट एशियन रीजन है यहीं पर आपका सिंगापुर देखने को मिल जाता है। जूम करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर ये सिंगापुर आपको नजर आएगा, ठीक है। सिंगापुर के जस्ट ऊपर यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ जोहर आपको देखने को मिल जाता है, है ना। उसके अलावा नीचे स्ट्रेट ऑफ सिंगापुर भी प्रेजेंट है। सेनांग आइलैंड्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, इसके बारे में ध्यान रखिए। क्लियर हो गया। तो ये हम लोग यहाँ पर सिंगापुर की लोकेशन देख रहे हैं। सिंगापुर के जस्ट ऊपर आपको मलेशिया भी देखने को मिल जाता है, इसका पड़ोसी देश है। नीचे आपको इंडोनेशिया देखने को मिल जाता है। ये सब इसके आसपास के पड़ोसी देश प्रेजेंट हैं, ठीक है। बात हो गई सिंगापुर की। अब आगे आगे देखिए इसके बारे में। देखिए कई सारे आपको आज के समय पर फेस देखने को मिलेंगे भारत और सिंगापुर के संबंध में। जैसे भारत और सिंगापुर के संबंध कितने मजबूत हैं आप ये देखिए, दोनों देशों ने मिलकर अग्री किया है कि जितनी भी समस्याएं होंगी अलग अलग मंच पे, उसमें एक दूसरे को हम सपोर्ट करेंगे, चाहे वो ईस्ट एशिया समिट हो, चाहे वो जी ट्वेंटी समिट हो, चाहे वो कॉमनवेल्थ का कोई मीटिंग हो, तो दोनों मिलकर एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं इन सभी ग्रुप्स में। व्यापार की अगर हम बात करेंगे तो बायलैटरल ट्रेड जो है दोनों देशों के बीच का, भारत सिंगापुर के बीच का, वो 18% से ग्रो हुआ 2022-23 में, और 18% से ग्रो होके आज दोनों देशों का व्यापार 35 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का जा चुका है। फिर बात आती है डिफेंस रिलेशंस की, तो रेगुलर बेसिस पे दोस्तों भारत और सिंगापुर के बीच में कुछ जॉइंट मिलिट्री अभ्यास होता है, दोनों देशों की मिलिट्री के बीच में एक्सरसाइज होती है। उस एक्सरसाइज का नाम है सिम्बेक्स। क्वेश्चन यहाँ से कई सारे एग्जाम में बन चुका है। सिम्बेक्स का फुल फॉर्म है Singapore India maritime bilateral exercise. ये देश दोनों मिलकर यहाँ पर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करते हैं। फिर दोनों देशों के पीपल टू पीपल रिलेशंस को अगर आप देखोगे ना दोस्तों, तो सिंगापुर एक ऐसी जगह है जहां पे लाखों इंडियंस प्रेजेंट हैं। बताया जाता है सिंगापुर की जो पॉपुलेशन प्रेजेंट है उनमें 9.1% यानी अप्रॉक्सीमेटली 3.5 लाख लोग ऐसे हैं जो इंडियन ओरिजिन हैं, जो भारत के ही वहाँ पे प्रेजेंट है, वर्क कर रहे हैं और अलग अलग रीजंस की वजह से आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे। क्लियर हो गया? तो ये भी यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। चलिए अब आगे आते हैं आज के वर्ड ऑफ द डे पर। आज का वर्ड ऑफ द डे है बैनिश। बैनिश मतलब क्या होता है? To send someone away, sorry to send somebody away, someone कह लो अवे, किसी को यहाँ पर देश से निकाल देना, उसको बोलते हैं बैनिश करना। और देश से निकालना मतलब किस बात पे? एज अ पनिशमेंट के तौर पर, है ना, किसी को सजा देने के तौर पर यहाँ पर ये काम कर रहे हैं। दंड स्वरूप देश निकालना, उसको बोलते हैं बैनिश। समझ गए? टू मेक समबडी या something go away, to get rid of someone, तो इसको यहाँ पर हम लोग बोलते हैं बैनिश। अब इसी बैनिश वर्ड का यूज़ करके फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में एक सेंटेंस बनाओ। सेंटेंस आप नहीं बनाते हो इस वजह से मैं वर्ड हटा देता हूँ, फिर कई सारे लोग मेंशन करते हैं सर वर्ड लगाया करो, तो यार आप मेक श्योर करो सेंटेंस बनाइए, इन वर्ड्स का यूज़ भी तो होना चाहिए ना। नीचे कमेंट सेक्शन में एक एक सेंटेंस सभी लोग यहाँ पर बनाएंगे तो पता चलेगा हाँ इस वर्ड का प्रॉपर तरीके से यूज़ करो और आपको फ़ायदा होगा इसका। इन वर्ड्स का अगर आप यूज़ करना सीखेंगे आपकी वोकैब्स इंप्रूव होंगी, आप इनका यूज़ अपने मेंस आंसर राइटिंग में कर सकते हैं। इन वर्ड्स का यूज़ करके यहाँ पर दोस्तों आपका वोकैब जब इंप्रूव होगा तो ऑब्वियस सी बात है मेंस आंसर राइटिंग इंप्रूव होगा। इससे में कई सारी जगह पर इन वर्ड्स का यूज़ किया जा सकता है और स्पेशली कॉम्प्रहेंशन पैसेज यानी सी सेट में आपका एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है ये वर्ड्स। समझ गए? तो बैनिश वर्ड का यूज़ करके फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में सेंटेंस बना दो। चलिए अब आते हैं प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। तो स्टार्टिंग में आपको एक क्वेश्चन दिया गया था गैलेथिया बे को लेकर। दो स्टेटमेंट से बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, गैलेथिया बे लक्षद्वीप आइलैंड में लोकेटेड है, क्या ये सही बात है? नहीं भाई, बिल्कुल गलत बात है। क्यों? लक्षद्वीप आइलैंड नहीं है भाई, ग्रेट निकोबार की हम बात कर रहे हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड की बात कर रहे हैं, निकोबार आइलैंड में ही है गैलेथिया बे। तो पहला स्टेटमेंट हो गया हमारा बिल्कुल गलत। दूसरा, क्या एक नया इंटरनेशनल कंटेनर ट्रांसशिपमेंट पोर्ट, एक बंदरगाह गैलेथिया बे पर तैयार हो रहा है जिसको हम भारत का मेजर पोर्ट बोलेंगे? जी बिल्कुल, भारत का एक ऐसा नया मेजर पोर्ट तैयार हो रहा है। That is why option number B two only is the correct answer.
समझ में आ गया? चलिए फिर आते हैं अपने आज के मैप के क्वेश्चन की तरफ, यानी प्लेसेस एंड न्यूज़। आज मैप में क्या देखना था? आज आपको मैप में क्यूबा को कवर करना था, क्योंकि क्यूबा रिसेंटली चर्चाओं में था, क्योंकि क्यूबा में जो उनका इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है ये चौथी बार कोलैप्स कर गया पिछले 48 घंटों में। बार बार बिजली जा रही है। रीज़न है एक हरिकेन, एक चक्रवात बना है ऑस्कर, इस वजह से ये चर्चाओं में है। अभी एक साइक्लोन INDIA में भी तो आ रहा है ना, डेना दाना, तो उसके बारे में बात करेंगे हम लोग। अभी हमने डिस्कशन नहीं किया है, बट खाली थोड़ा सा यहाँ पर उसके बारे में ध्यान रखना। कतर ने अभी यहाँ पर नाम दिया है साइक्लोन दाना, तो उसके बारे में बात करेंगे, डोंट वरी। अभी बात यहाँ पे क्यूबा के बारे में हो रही है, तो क्यूबा एक देश है जो स्पेशली कैरेबियन सी में प्रेजेंट है, गल्फ ऑफ मैक्सिको और अटलांटिक ओशन के पास में। भाई कहाँ पर है, आइए मैं आपको मैप में दिखाता हूँ। ये आपका क्यूबा प्रेजेंट है। आओ रियल मैप में चलते हैं, क्योंकि रियल मैप से कवर करने का मज़ा कुछ और है। कैरेबियन सी कहाँ पर है, आपको इस तरीके से चलना है। हम अपना वेस्ट एशिया क्रॉस कर चुके हैं, अफ्रीका क्रॉस कर चुके हैं, और अफ्रीका क्रॉस करने के बाद में आ चुके हैं साउथ अमेरिका। लेकिन साउथ अमेरिका नहीं जाना, नॉर्थ अमेरिका भी नहीं जाना, तो जाना कहाँ है? यहाँ आना है कैरेबियन सी में। ये आपका कैरेबियन सी प्रेजेंट है, और यहीं पर क्यूबा दिखा नहीं दिखा बताओ, दिख गया होगा वैसे तो। ये रहा यहाँ पर ये क्यूबा। क्यूबा के आसपास कई सारे कंट्रीज प्रेजेंट आपको देखने को मिलेंगे, चाहे नीचे जमाइका हो, ऊपर बहामास हो, ये सब आइलैंड कंट्रीज आपको देखने को मिल जाती हैं। ठीक है, अब हम देख रहे थे बराबर में गल्फ ऑफ मैक्सिको है। सर गल्फ ऑफ मैक्सिको कहाँ है? देखा, ये ऊपर मैक्सिको देश है, ये जो गल्फ है ये है गल्फ ऑफ मैक्सिको, इसी के नीचे क्यूबा है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब कहोगे आपने अटलांटिक ओशन का नाम भी लिया, तो अटलांटिक ओशन कहाँ है? ये रहा अटलांटिक ओशन, ये है हमारा अटलांटिक ओशन, ये है गल्फ ऑफ मैक्सिको, बीच में है इसके क्यूबा। क्लियर? क्यूबा जो देश है दोस्तों, इसका ज्योग्राफिकल फीचर बहुत इंपॉर्टेंट है। बताया जाता है क्यूबा में बहुत सारे मिनरल्स प्रेजेंट है आज के समय पर, cobalt, nickel, iron ore, manganese, salt, timber, ये सब चीज़ें यहाँ पर प्रेजेंट है। और पता है दुनिया में जब बात करते हैं निकेल की, तो निकेल के मामले में क्यूबा नवा सबसे बड़ा देश है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपसे बन सकता है। क्या क्वेश्चन बनेगा? क्वेश्चन यह है, Cuba is the ninth largest producer of nickel. सही है या गलत? सही बात है। क्यूबा में कुछ इंपॉर्टेंट नदियां हैं, दो नदियां आपको देखने को मिलती हैं, एक है कौटो और दूसरी है तोवा। ये दो नदियां यहाँ पर बहती हैं, जरा इसके बारे में ध्यान रखिएगा। और कैसे ध्यान रखना है ये यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवा दिया है, कौचो और तोवा। क्लाइमेट की बात करेंगे तो यहाँ पर समुद्र है, समुद्र से ही यहाँ पर जो मौसम है वो काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता रहता है, तो ट्रॉपिकल सीजनल क्लाइमेट आपको देखने को मिलेगा। चलिए, ये था हमारा आज का सेशन। कैसा लगा फीडबैक वगैरह नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।